ओके चलो तो जो कल रह गया था साइक्लिक मेटाफॉस्फोरिक एसिड, उसका स्ट्रक्चर ये बना दिया है। यहीं से आज चालू करना था एक्चुअली मतलब तो यहीं से आज चालू करना था, कल बाकी स्ट्रक्चर्स तो मैं समझा चुका था, है ना? जिन बच्चों को कंफ्यूजन है, एक क्लास बीच में हो चुकी है, शायद कुछ कंफ्यूजन हुआ होगा, आपको आईडी नहीं मिली होगी या कोई तो दिक्कत रही होगी। खैर, आपका नुकसान नहीं होगा, आप चिंता मत करो, मैं आपको रिकॉर्डिंग इसकी प्रोवाइड कर दूँगा। एक दो दिन में आपके पास इसकी रिकॉर्डिंग आ जाएगी, ठीक है ना? हो सकता है कल दे दूँगा रिकॉर्डिंग, ठीक है? <clears throat> चलो तो साइक्लो हाँ हो सकता है बेटा। मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ? मैं आपसे बोल रहा हूँ, मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ? मैं आपसे बोल रहा हूँ साइक्लोमेटाफॉस्फोरिक एसिड का स्ट्रक्चर कैसा होता है। बस जैसे आप बेंजीन बनाते हो ना, बस ऐसे ही लेके छह वाला स्ट्रक्चर यूँ बनाया, टाम टोम टैम टोम, ठीक है? इधर लिख दो P O P O P O, correct है? हर पी से डबल बॉन्ड ओ और ओ एच जोड़ दो, ये गया डबल बॉन्ड ओ और ये गया ओ एच, और ऐसे ही वाला हर पी पे करना है। अब आप खुद ही सोचो कि जो ये वाला है ये इसका आधा है और ये भी आधा है, तो दो अद्धा मिलके एक दद्दा बन जाएँगे, मतलब एक ऑक्सीजन हो जाएगा और ऊपर दो ऑक्सीजन है, तो क्या ये H P O three whole thrice हो जाएगा बेटा? And this is cyclometaphosphoric acid. अब मान लो तुम बनाना चाहते हो पॉलीमेटाफॉस्फोरिक एसिड बच्चों, तो उसका स्ट्रक्चर कैसे बनाएँगे? बहुत ही सरल है, ये देखो ऐसा पहाड़ बनाएँगे अपन बढ़िया वाला, एक ओ एक दो एक दो एक दो, बस ऐसे ही चलता जाएगा पहाड़, ठीक है। और इस पहाड़ में क्या भरना है अपन को, आओ भरे, P O P O P O P, और ये अनंत तक चलता जाएगा, ठीक है, ये भी अनंत तक चलता जाएगा। अब सोचो हर पी पे क्या होगा, हर पी के ऊपर एक डबल बॉन्ड ओ और एक ओ एच जोड़ दो और एक ओ एच जोड़ दो, ऐसा हर पी पे करना है, मैंने एक ही पर किया है, ठीक है। अब देख लो आप, क्या इसका जनरल फॉर्मूला HPO3 बन रहा है बेटा? इस पी के पास देखा जाए तो ये वाला ऑक्सीजन आधा है इसका और ये वाला ऑक्सीजन भी आधा है इसका। इस वाले पी का यदि बात करें तो, तो इसके पास दो ओ हो गए और दो आधे आधे हो, मतलब तीनों H P O three N times हो जाएगा। इसको इधर से यूँ कर दिया, यूँ कर दिया, एन टाइम्स कर दिया। क्या सबको बात समझ में आ गई बेटा? सबको बात क्लियर है? ये हुआ पॉलीमेटाफॉस्फोरिक एसिड का स्ट्रक्चर, ठीक है। और आपको तो पता है एनसीईआरटी की शिद्दत से एग्जाम में आ रही है, तो बस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थे स्ट्रक्चर, सारे के सारे हुए खत्म। अब चलो अपन आगे बढ़ते हैं और आगे पढ़ाई करते हैं, ठीक। ओके बेटा, अब आज से अपन को चालू करना था sixteenth group. Let us begin with the sixteenth group, जो बाकी चीज़ें तो हम बात कर चुके थे इसके बारे में, सारी की सारी, है ना? ये सारा पूरा पैराग्राफ में डिस्कस कर चुका था आपसे। आज सिक्सटीन ग्रुप डिस्कस करना था। कल मैं साइक्लिक मेटाफॉस्फोरिक एसिड और पॉलीमेटाफॉस्फोरिक एसिड का स्ट्रक्चर डिस्कस करना भूल गया था बस, है ना? अब सुनो बेटा, जो ग्रुप 16 होता है, इसके मेंबर्स को हम बोलते हैं चैलोजन्स। क्या बोलते हैं? चैलोजन्स। ये चैलोजन जो शब्द है वो कॉपर से एसोसिएटेड होता है। ये लिखा है चैलोजन्स। ये शब्द कॉपर से एसोसिएट होता है। क्या होता है? इन एलिमेंट, ये एलिमेंट जो मिलते हैं नेचर में, ज़्यादातर समय ये कॉपर के साथ में मिलते हैं। इनफैक्ट कॉपर सल्फाइड में यदि आप देखोगे तो मेन इम्प्योरिटीज जो होती हैं वो सल्फाइड और सेलेनाइड, सल्फाइड में सेलेनाइड और टिलुराइड्स की होती हैं। समझ रहे हो बात को? तो द थिंग इज़ that कि ये कॉपर के साथ एसोसिएटेड ज़्यादा मिलते हैं और कॉपर के लिए शब्द यूज़ किया जाता है चेलोजन, तो इसलिए जो है नाम क्या आ गया, मतलब क्या होता है, the name is derive from Greek word for brass and points to the association of sulphur and its congeners with the copper. ठीक है बेटा, ब्रास का मेन कॉन्स्टिट्यूट क्या है? कॉपर है। चलो, most copper mineral contain either oxygen और sulphur and frequently the other members of the group, वो भी प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इनका नाम पड़ा चैलोजन। तो पहला पॉइंट सबको क्लियर हो गया बेटा, चैलोजन क्यों इनका नाम पड़ा, क्योंकि ग्रीक में चैलोजन शब्द का मतलब होता है, आ, वो शब्द जो है ब्रास से रिलेटेड होता है और ब्रास का कॉन्स्टिट्यूट होता है कॉपर। क्लियर? तो पहला पॉइंट क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या मैं कह सकता हूँ कि अर्थ क्रस्ट में by mass oxygen is most abundant of all element on earth. Earth में जो मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट है वो कौन है? ऑक्सीजन है। Oxygen forms about 46.6% of the mass of earth crust. पूरा अर्थ नहीं, अर्थ क्रस्ट का मास 46.6% होता है, क्योंकि आपको तो पता है अर्थ क्रस्ट में मेनली क्या चीज होती है? सिलिका होता है, और सिलिका में मेनली क्या होता है? ऑक्सीजन होता है। क्लियर है बेटा? ऑक्सीजन इसके अलावा ड्राई एयर का 20.946, 21% अप्रोक्सीमेटली बाई वॉल्यूम होता है। ऑक्सीजन काफी स्टेबल होता है अपने डबल बॉन्ड के कारण, और ये स्टेबल है तभी ना इतने हाई परसेंटेज में मिल रहा है। N2 हुआ बहुत स्टेबल होता है इसीलिए इतने हाई परसेंटेज में मिलता है। O2 हुआ बहुत स्टेबल होता है इसलिए इतने हाई परसेंटेज में मिलता है। यदि स्टेबल ना होता बेटा तो कैसे मिलता? जो स्टेबल नहीं होता है वो समय के साथ खत्म हो जाता है। चलो, However, the abundance of sulfur in the earth crust is only 0.03 to 0.1%. लेकिन इसके जो ओर्स दिए हैं वो काफी इंपॉर्टेंट है, जैसे जिप्सम और इप्सम। जिप्सम और इप्सम, एबीसीडी में पहले क्या आता है बेटा? ई आता है कि जी आता है? तो एबीसीडी में पहले A B C D E F G, G बाद में आया, ई पहले आया।
तो इप्सम जो होता है वो मैग्नीशियम वाला हुआ, क्योंकि पीरियोडिक टेबल में मैग्नीशियम पहले आता है, और जिप्सम कैल्शियम वाला हुआ क्योंकि कैल्शियम बाद में आता है पीरियोडिक टेबल में। ये इसका रीजन नहीं है, लेकिन याद करने के लिए कि इप्सम वाला किसका है? मैग्नीशियम का है, और जिप्सम वाला किसका है? कैल्शियम का है, और ये सब क्या है? सल्फेट है। मैग्नीशियम पे ज़्यादा चार्ज होता है, ज़्यादा चार्ज डेंसिटी कॉन्सेंट्रेटेड होती है, ज़्यादा चार्ज नहीं, ज़्यादा चार्ज डेंसिटी कॉन्सेंट्रेट होती है, तो वो ज़्यादा वाटर के मॉलिक्यूल्स को अपनी ओर खींच सकता है, इसलिए बेटा वहाँ सेवन एस टू होता है और जिप्सम में दो ही एस टू होता है। क्लियर है बेटा? ये रिलेटिव है, ये रीजन नहीं है कि सात इसलिए होता है, ये इस, ये रीजन ये है कि एक में ज़्यादा और एक में कम क्यों है। ठीक है बेटा। अब जो ज़्यादा बहराया हुआ है उसका नाम है barite, barite, B A R Y T E, baryte, B A S O four को बोलते हैं, नाम भी ऐसा ही है बेराइटा, बेराइटी, और क्या कहते हैं आ, उसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो भी ऐसा ही है। एक तो सल्फेट है और ऊपर से बेरियम का सल्फेट है, तो बेरियम का सल्फेट क्या होता है? बेराइटी होता है, बहराया हुआ है। अब बहराया हुआ है तो वहाँ से शब्द जो है क्या निकल के आ जाता है, वो तो बहुत बहराया हुआ है, सल्फेट है। क्लियर है? तो किसका सल्फेट है? बेरियम का सल्फेट है। वो तो बहुत बहराया हुआ है, बहराया हुआ समझते हो तुम लोग, बहुत बहराया हुआ है, वो तो सल्फेट है। कई बार लोग बोल देते हैं ना ऐसी अपनी भाषा, बहराया हुआ नहीं समझते, अरे बहराया हुआ मतलब अब मैं तुम्हें कैसे बताऊं, लोकल भाषा है ये, है ना। खैर जिनको आता है उनको याद हो रहा होगा कि वो बहुत बहराया हुआ है, है ना। आ, कई बार बहराया हुआ मतलब बहुत ही भुक्का टाइप का भी होता है ना, बहुत ही भुक्का टाइप का भी होता है ना, थोड़ा मतलब हाँ सनकी टाइप का भी होता है ना। तो सल्फेट है, और सल्फेट भी आपने देखा पिक्चरों में काफी ज्यादा यूज होता है, मतलब हालाँकि इसका कोई लेना देना नहीं है केमिस्ट्री से, लेकिन ऐसा पिक्चरों में आपने देखा हुआ यूज होता है। तो सनकी है मतलब सल्फेट है पूरा का पूरा। क्लियर है बेटा इतनी बात? और काय का सल्फेट है? बेरियम का सल्फेट है, तो बेराइट हो गया। हमारा उद्देश्य क्या था आप समझ गए होंगे, हमारा उद्देश्य है एग्जाम निकालना, हमें एग्जाम में चीजें याद रहनी चाहिए, इसलिए हमने इतनी कहानी कही। ठीक है बेटा, कोई बात नहीं जया बेटा। अब आप ये मत बोलो कौन सी मूवी में सल्फेट था, please, I won't be able to clear your such doubts. हाँ चलो, ये डिस्कशन सिर्फ इसलिए जिससे आपको याद रह जाए। चलो इतना सारा डिस्कशन हुआ जया, शायद आपको याद हो गया होगा। अब आता है गैलेना। गैलेना होता है पीबीएस, गैलेना होता है पीबीएस। गैलेना क्या होता है? पीबीएस होता है, पीबीएस, बीपीएस नहीं है, पीबीएस है। जैसे बीपीएस के सामने आपकी गलती नहीं है, आ, ठीक है बेटा, तो पीबीएस क्या हो जाएगा? गैलेना हो जाएगा। पर ये बीपीएस नहीं है, ये पीबीएस है, ये पीबीएस है। क्लियर है बेटा? बीपीएस नहीं है, पीबीएस है, which is galena.
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। आगे बढ़े तो जिंक ब्लेंड आ जाता है। जिंक ब्लेंड की बात करें तो जिंक ब्लेंड जो होता है ZnS होता है और copper pyrite C U F E S two होता है। ये सब डिस्कशन इसलिए हुआ है क्योंकि एग्जाम में मैच दी फॉलोइंग में कभी भी ये टपक सकता है। एग्जामिनर, किसी भी एग्जामिनर के लिए देखो कितना सरल है इस क्वेश्चन को बनाना। सोचो आप किसी भी एग्जामिनर के लिए कितना सरल है इस क्वेश्चन को बनाना। बस बैठे बैठे क्वेश्चन बना दिया और कोई क्रॉस चेक नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, बढ़िया एनसीईआरटी से क्वेश्चन भी फ्रेम हो गया, कितनी आसानी से क्वेश्चन बन गया। तो आप समझ लो इस क्वेश्चन के एग्जाम में आने के चांसेस कितने ज्यादा अच्छे हैं। काय में आएगा बेटा? मैच दी फॉलोइंग में आएगा। और ऑप्शंस कैसे होंगे? Which of the following option is correct, one का मैच टू, टू का मैच वन, थ्री का मैच फोर, इस टाइप से बना देगा। ठीक है बेटा, चलो ऑर्गेनिक मटेरियल, ओके चलो अब आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं। अब सुनो, traces of sulphur occur as hydrogen sulphide in volcanoes. मैं आपको बताऊं बेटा, वॉल्केनो जब आता है ना, कब एक पिक्चर आई थी, उसका नाम था वॉल्केनो, है ना। तो जब वॉल्केनो पिक्चर आई तो उसमें देखना आप जो गैसेस मेनली आती है ना, सल्फर की गैसेस मेनली निकलती हैं, क्योंकि सल्फर अर्थ क्रस्ट के अंदर होता है। आपको याद होगा सल्फर को प्राप्त कैसे करते हैं अपन अर्थ क्रस्ट से, गर्म पानी डाल देते हैं एक छेद से और दूसरे छेद से जो है बाहर आ जाता है सल्फर, याद है? तो हाँ, उसमें एक लड़की थी, एक बात सही बोली मानसी तुम। वैसे ऐसी कोई पिक्चर मैंने देखी नहीं जिसमें एक लड़की ना हो, मतलब एक से ज्यादा ही होती है मोस्टली पिक्चर में, है ना। लेकिन तुम जो कहना चाह रही हो मैं समझ गया हूँ, तुम कहना चाह रही हो उसकी मेन हीरोइन जो थी लड़की थी, बिल्कुल सही बोल रही हो तुम। और उसको वॉल्केनो के बारे में काफी ज्यादा ज्ञान था, शायद कहीं इटली के आसपास वो लोग फंस गए थे किसी पहाड़ों में, वैसे भी उस एरिया में वॉल्केनो बहुत पड़ते हैं, ठीक। अच्छा मैं पहले बता चुका हूँ इसको, ओके बेटा बहुत बढ़िया। तो वहां से कौन सी गैसेस निकलती है मेनली? वहां से निकलती है सल्फर की गैसेस निकलती है, ठीक। तो वॉल्केनो के अंदर बोलता है कि traces of sulphur occurs as hydrogen sulphide in volcanoes. Organic matter such as egg, protein, garlic, onion, mustard, hair and wool contain sulphur. It's all right, ये सेंटेंस बहुत काम करनी था। मेरी फीलिंग ये है कि ये सेंटेंस एग्जाम में आपसे कोई नहीं पूछेगा। जो चीज पूछनी थी वो मैंने आपको बता दी, वो, वो मैच दी फॉलोइंग वाला सवाल आपसे पूछ सकता है। अब आती है बेटा फिजिकल प्रॉपर्टीज। फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, दुनिया जानती है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन N S two N P four होता है, इसमें तो किसी को कोई दो राय नहीं है, N S two N P four होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। चलो इसके बाद एटॉमिक और आयनिक रेडियाई। ऑब्वियसली एटॉमिक और ionic radii down the group क्या होते हैं, बढ़ते हैं। एटॉमिक और ionic radii down the group क्या होते हैं, बढ़ते हैं, ठीक है बेटा। और हमने ये बात देखी है कि किस पीरियड के बाद में ज्यादा बड़ा अंतर आता है, सेकंड और थर्ड पीरियड के बीच में ज्यादा बड़ा अंतर आता है।
उसके बाद में ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन, लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन, ये सब चीजें लगने लग जाती हैं डाउन द ग्रुप, तो साइज का अंतर कभी भी बड़ा नहीं होता है। ठीक है बेटा, मैं इसमें एक, एक आपको अभी वीडियो बनाने वाला हूँ, मतलब मैंने सोचा है मिडिल रो एनोमली पे, वो इसी फैक्टर पे आधारित है, तो कोई 10 मिनट का 12 मिनट का बना के आपको भेजूँगा, सभी लोग उसको देख लीजिएगा। मिडिल रो एनोमली एनसीईआरटी में दिया हुआ है, लेकिन बहुत अच्छे से डिस्कस नहीं किया है और बहुत बच्चों ने मेरे से डाउट में पूछा है मिडिल रो एनोमली क्या होती है, तो मैं 15-20 मिनट का आपको मिडिल रो एनोमली अलग से समझाने के लिए बना दूँगा। ठीक है बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है ionization enthalpy. Atomic radii ionic radii down the group बढ़ता है, आपको पता है सबसे बड़ा अंतर सेकंड और थर्ड पीरियड के बीच में आना चाहिए, हम इसको चेक भी कर लेंगे। नाउ आयनाइजेशन एनर्जी, आपको पता है ionization energy down the group क्या होगी, घटेगी and there is no exception. क्या किसी बच्चे को याद है किस किस ग्रुप में कोई एक्सेप्शन नहीं होता था? मैंने आपको अभी एक दो दिन के ही लिटरेचर में ये बात बताई है, जब पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये आंसर इधर आ गया है, ये आंसर मुझे दिया है आशी ने, 1 3 15 16 17 18, एकदम सही है बेटा। पहला ग्रुप, तीसरा ग्रुप, उसके बाद 15 16 17 18 में कोई एक्सेप्शन नहीं होता है। डाउन द ग्रुप जो है आईपी जो है वो कम होता जाता है। ठीक बेटा, इसके बाद आता है इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। क्या आप लोगों को याद है इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे ज्यादा यहाँ पर किसकी होती है? इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे ज्यादा यहाँ पर किसकी होती है? वेरी गुड हर्ष, सल्फर की होती है। तो sulphur greater than selenium greater than tellurium greater than polonium greater than oxygen. और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होने का कारण होता है, ऑक्सीजन में ऑलरेडी 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि जगह वहाँ पर कितनी है, 8 की है। तो हिंड्रेंस फैक्टर ऑपरेट करने लग जाता है, जब कोई इलेक्ट्रॉन आता है तो उस इलेक्ट्रॉन को रिपेल किया जाता है स्ट्रांगली, इसके कारण ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम हो जाती है। चलो लगे हाँ तो है ना बेटा, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम हो जाती है। अच्छा, नाइट्रोजन फैमिली में शायद इलेक्ट्रॉन एफिनिटी डिस्कस नहीं हुआ है, ऐसा मुझे लग रहा है, तो वहाँ भी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सबसे ज्यादा फास्फोरस की होगी, उसके बाद में आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ और सबसे कम नाइट्रोजन की होगी। इनफैक्ट नाइट्रोजन अपने ग्रुप में अकेला होता है जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव और सॉरी नेगेटिव होती है, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी पॉजिटिव होती है, जबकि phosphorus, sulphur, sorry phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, इन सबकी जो delta H E, delta H E G होती है, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी जो होती है वो नेगेटिव होती है या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है। ये एक आश्चर्यजनक बात है, बच्चे जनरली जो है उल्टा सोचते हैं, बच्चों को लगता है इस पूरे ग्रुप की जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है वो नेगेटिव है, मतलब पूरा ग्रुप हाफ फिल्ड होने के कारण इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता है। नहीं, ऐसा नहीं है, सिर्फ नाइट्रोजन है जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नेगेटिव होती है। अब जब इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नेगेटिव होगी तो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी पॉजिटिव होगी। क्लियर है बेटा? इसके अलावा phosphorus, arsenic, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, इन सबकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है। क्या बात क्लियर है बेटा?
इन सबकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है। हाँ हाँ करते रहा करो, ठीक। ऑक्सीजन फैमिली में सबकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है, सबकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है ऑक्सीजन फैमिली में। क्लियर है बेटा इतनी बात? सबकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नेगेटिव हो जाएगी, लेकिन सबसे कम किसकी होती है? ऑक्सीजन की होती है, ठीक है। हाँ, एक बात आप याद रखना बेटा, हेलोजन्स की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है वो सारे चैलोजन से ज्यादा होती है। हेलोजन्स की जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती है वो सारे चैलोजन से ज्यादा होती है, मतलब आयोडीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी तक, आयोडीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी तक ग्रेटर होती है। एस्टाटाइन की मैंने बेटा कभी चेक नहीं करी है एक्चुअली, बहुत फैक्चुअल हो जाता है, लेकिन मुझे याद है अच्छे से आयोडीन की सल्फर से ज्यादा होती है। ये मैंने आपको इसलिए बताया कि कभी कोई आपसे ऑर्डर में पूछ ले तो आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ कि सिक्सटींथ और सेवनटीन्थ ग्रुप की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कैसे कंपेयर करना है। यहाँ पे हो जाएगा chlorine greater than chlorine greater than fluorine greater than bromine greater than iodine greater than sulphur, ठीक है ना बेटा। चलो, तो सबको इतनी बात क्लियर है? हाँ बेटा, अब आ रहा है ऑडियो क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं और आगे अपन पढ़ते हैं। अब इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हो गया खत्म हमारा टॉपिक, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो बेटा डाउन द ग्रुप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की जो वैल्यू होती है बच्चों वो कम होती जाती है। डाउन द ग्रुप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की जो वैल्यू होती है वो कम होती जाती है, ठीक। अब इधर आ जाते हैं, ऑक्सीजन और सल्फर जो होते हैं बेटा वो मेटल होते हैं, वो सॉरी सॉरी नॉन मेटल होते हैं, और जो आ, आ, सेलेनियम और टेलुरियम होते हैं वो मेटलॉइड होते हैं, जबकि पोलोनियम जो होता है वो मेटल होता है। Now it is important, oxygen और हाँ, oxygen and sulphur are, oxygen and sulphur are non metal. Oxygen और सल्फर क्या होते हैं बेटा? नॉन मेटल होते हैं, जबकि सेलेनियम और टेलुरियम क्या होते हैं? मेटलॉइड होते हैं, जबकि पोलोनियम क्या होता है? मेटल होता है। I hope so इतनी बात सबको याद हो गई होगी। क्लियर तो करना ही नहीं था, याद करना था ये, है ना। पोलोनियम रेडियो एक्टिव होता है, शॉर्ट हाफ लाइफ उसकी 13.8 होती है, रेडियो एक्टिव होता है, इतना काफी है। All these elements, all these elements, ये जितने भी एलिमेंट्स होते हैं, All these elements exhibit allotropy, इन सब में एलोट्रोपी देखने को मिलती है, ठीक है बेटा। इसके बाद MP and BP increases with increase in atomic number down the group. इनके MP BP जो होते हैं वो इंक्रीज होते हैं with increase in atomic number down the group, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। एमपी और बीपी क्यों इंक्रीज होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, मेरी बात को आप ध्यान से सुनना बेटा। O2 हुआ, सल्फर हुआ, सेलेनियम हुआ, टेलूरियम हुआ, है ना, इनके बीच में कौन से फोर्स ऑफ इंटरेक्शन एग्जिस्ट करेंगे? यदि O2 O2 के साथ जुड़ेगा तो किस फोर्स से जुड़ेगा, जल्दी से मुझे बता दो। O2 O2 के साथ वैन डर वाल फोर्स से जुड़ेगा। सल्फर सल्फर के साथ जुड़ेगा तो किस फोर्स से जुड़ेगा? Of course van der Waals force से जुड़ेगा। इसी प्रकार सेलेनियम, टेलूरियम, है ना, तो इनके बीच कौन से फोर्स ऑपरेट करते हैं? Van der Waals force operate करते हैं। बहुत बढ़िया। अब सोचो यदि वैन डर वाल फोर्सेस हैं तो वैन डर वाल फोर्स बेटा किस चीज पे निर्भर करता है, किस पे डिपेंड करता है वैन डर वाल फोर्स? क्या वैन डर वाल फोर्स जो होता है वो मॉलिक्यूलर वेट या सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है ना, मॉलिक्यूलर वेट या सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है। अब सोचो मॉलिक्यूलर वेट जो है वो डाउन द ग्रुप बढ़ता जाएगा, तो molecular weight down the group बढ़ने के कारण ऑब्वियस सी बात है इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता जाएगा। लेकिन लास्ट के दो में एक्सेप्शन होता है, लास्ट के दो में एक्सेप्शन होता है, मतलब पोलोनियम दो नहीं, मतलब लास्ट के दो मतलब हो गया कौन सा, टेलूरियम और पोलोनियम, वो रिवर्स हो जाते हैं। टेलूरियम पोलोनियम जो है वो रिवर्स हो जाता है। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोग को? वो रिवर्स हो जाता है। टेलूरियम पोलोनियम में मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर जो होता है वो क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोग को? ओके, तो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या हो जाएगा बच्चों? Tellurium greater than polonium greater than, समझ गए, सेलेनियम सल्फर देन ऑक्सीजन। क्या सबको याद हो गया बेटा? क्या सबको याद हो गया? लास्ट के दो में एमपी बीपी का ऑर्डर रिवर्स हो जाता है, ठीक है, ओके। चलो अब आगे बढ़ते हैं। Oxidation state and trend. Oxidation state की यदि मैं बात करूं तो ऑक्सीडेशन स्टेट सिक्सटीन ग्रुप की ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा माइनस टू से लेकर के माइनस टू से लेकर के प्लस सिक्स तक चली जाएगी। कहां तक चली जाएगी? माइनस टू से लेकर के प्लस सिक्स तक चली जाती है, ठीक है बेटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं और आगे की बातें पढ़ते हैं। ऑक्सीजन में लेकिन प्लस सिक्स नहीं जाएगा, ऑक्सीजन में माइनस टू और बहुत अधिक गया तो प्लस टू तक चला जाएगा। इसके आगे उसके बाद डी ऑर्बिटल एम्प्टी नहीं होता है तो वो उसके आगे नहीं दिखाएगा। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोग को? नो एम्प्टी डी ऑर्बिटल, बिल्कुल सही है विराज, आपने सही बोला। एम्प्टी डी ऑर्बिटल ना होने के कारण वो माइनस टू से लेके प्लस टू तक, प्लस टू में किसमें हो सकता है? ओ एफ टू में, वो भी एक ही कंपाउंड है ओ एफ टू में। और प्लस वन किसमें होगा? ओ टू एफ टू में होगा। क्लियर है? लगे यहाँ तो ये बात कर ही लेते हैं। क्या ओ टू एफ टू जो होता है बच्चों, क्या ओ टू एफ टू जो होता है बच्चों, क्या वो परऑक्साइड होता है? क्या O2 F2 peroxide होता है? हाँ। नहीं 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 नहीं। ओके, ज्यादातर बच्चों ने आंसर दिया है नहीं, और एक ने तो सुपर बोल दिया है। ओके बेटा, ये परऑक्साइड नहीं है। ये परऑक्साइड इसलिए नहीं है क्योंकि इसके गंजे पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, इसके गंजे सॉरी पॉजिटिव चार्ज है, इसके गंजे पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, और परऑक्साइड O2 negative negative होता है, O2 positive positive <coughs> नहीं होता है। ये फ्लोराइड है, ये फ्लोराइड है, ये परऑक्साइड नहीं है बेटा। चलो लगे यहाँ तो यहाँ एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, इसका एक्सप्लेनेशन भी एक से एक भयंकर दिए जाते हैं कि O O bond length X वाली ज्यादा होगी या वाई वाली ज्यादा होगी? O O bond length X वाली ज्यादा होगी या वाई वाली ज्यादा होगी? जल्दी से बता दो बेटा। ओ ओ बॉन्ड लेंथ कौन सी ज्यादा होगी, एक्स वाली ज्यादा होगी या वाई वाली ज्यादा होगी? ओके चलो ठीक है, कुछ बच्चों ने एक्स बोला है, कुछ ने वाई बोला है, जेड ऑप्शन में नहीं था। वाई वाली बेटा ज्यादा होगी क्योंकि इसके गंजे पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज है बेटा, नेगेटिव चार्ज आने पे साइज बड़ा हो जाता है, नेचुरल सी बात है। So O2 negative negative will be have a greater internuclear distance as compare to O2 positive positive. Clear है बेटा इतनी बात? बहुत ही सरल एक्सप्लेनेशन है इसका, रिपीट कर दीजिए। रिपेल भी होगा ना बेटा, रिपल्शन का फैक्टर बहुत ज्यादा मतलब ऐसा मुझे अच्छा इसलिए नहीं लगता है वो, क्योंकि रिपल्शन वाले फैक्टर में फिर फ्लोरीन से भी रिपल्शन आने लग जाएगा और बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है सोचना। वो ऐसा लगता है हमने अपने हिसाब से कोई चीज एडजस्ट कर ली है, लेकिन जो रीजन मैंने आपको बताया इसमें कोई एडजस्टमेंट भी नहीं है और कोई मतलब इसमें, अ, कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट नहीं हो सकता, इसलिए रीजन काफी अच्छा है, मुझे लगता है आपको रीजन इसको याद रखना चाहिए, ठीक है ना। यदि ये रीजन ना हो तो फिर रिपल्शन पिपल्शन सारे फैक्टर लगा देना, बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट की कहानी से आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आ गया बेटा वो चार्ट जो मैंने आपसे अभी अभी डिस्कस कर लिया है। आप यदि रेडियाई देखोगे तो आपको सबसे बड़ा अंतर जो दिखाई देगा वो हमने क्या बोला था, सेकंड और थर्ड पीरियड के बीच में होना चाहिए। ये देखो 66 से कितना आया, 104 आया, उसके बाद इतना बड़ा अंतर कभी नहीं देगा दिखाई। 140 से 184 आया, इसके बाद इतना बड़ा अंतर कभी नहीं देगा दिखाई। समझ रहे हो बात को? तो ये बात सत्य साबित हुई, ठीक है बेटा। चलो इसके बाद इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी देखो सबकी नेगेटिव है बेटा और ऑक्सीजन की सबसे कम है। यदि वहाँ देखो माइनस वन फोर्टी वन है और वो माइनस वन सेवेंटी फोर है। अब कोई बच्चा ये सोच सकता है सर माइनस वन सेवेंटी फोर तो सबसे बड़ी वैल्यू है इनमें। बेटा माइनस साइन यहाँ पे सिर्फ ये बताता है कि एनर्जी रिलीज हुई है, वो उसके मैग्नीट्यूड को नहीं बता रहा है। क्या बात क्लियर है बेटा सब लोग को?
ओके, फिर आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू देखी जाए तो कोई एक्सेप्शन नहीं, आप देखो कोई एक्सेप्शन नहीं दे रहा दिखाई। इलेक्ट्रोनेगेटिव डाउन द ग्रुप गिरती है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। डेंसिटी डाउन द ग्रुप बढ़ती है। एमपी बीपी में लास्ट के दो पलट जाते हैं, एमपी बीपी में लास्ट के दो पलट जाते हैं, वो आपको दिखाई दे रहे होंगे। आई होप सो सब बच्चों को बात समझ में आ गई है। ऑक्सीडेशन स्टेट देखा जाए तो ऑक्सीजन की माइनस टू से लेके प्लस टू तक जा रही है और बाकी सबकी प्लस सिक्स तक जा रही है। पोलोनियम में टू और फोर दिखाया है, इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण उन्होंने छह ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दी होगी। क्या बात क्लियर है सब बच्चों को? ओके, मतलब वो वहां पे ज्यादा स्टेबल नहीं होगी। ठीक, चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट की कहानी खत्म हुई। अब हम चलते हैं आगे की कहानी पर। अच्छा, ये बता रहा है sulphur, selenium, tellurium usually show plus four oxidation state in their compound with oxygen and plus six with fluorine. ये बात क्लियर है बेटा? यदि ऑक्सीजन के साथ देखें तो अपने कंपाउंड में वो प्लस फोर दिखाते हैं जनरली सल्फर, सेलेनियम और टेलुरियम, जबकि फ्लोरीन के साथ में प्लस सिक्स दिखाते हैं। फ्लोरीन प्लस सिक्स में क्यों ज्यादा स्टेबलाइज होता है? क्योंकि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, तो ऑब्वियस सी बात है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने से इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस बढ़ेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस बढ़ने से क्या हो जाएगा, बॉन्ड की स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो इसलिए जो एक्साइटेशन एनर्जी होती है, जब भी आप छह तक जाओगे, जब आप छह, छह बॉन्ड बनाओगे तो आपको इलेक्ट्रॉन लोअर लेवल से हायर लेवल पे पहले एक्साइट करने पड़ेंगे। जब आप इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करोगे उसमें कुछ एनर्जी लगेगी ना बेटा, तो जो एनर्जी लगेगी वो कंपनसेट काय से होगी? अच्छा बॉन्ड बनाने से कंपनसेट होगी। क्या बात चमक रही है सबको? ये ऐसा होता है ना उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बेटा, कुछ इस टाइप से यदि देखा जाए तो ये यूं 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 और यूं होता है ना। अब तुम्हें छह बॉन्ड बनाने तो उसको उठा के यहाँ से यहाँ ले जाना पड़ेगा, इसमें तो एनर्जी लगेगी, तो वो एनर्जी अच्छे बॉन्ड बनाने के द्वारा कंपनसेट नहीं होगी तो काय के लिए ऊपर जाएगा, है ना। तो फ्लोरीन सबसे ज्यादा अच्छा बॉन्ड बना लेगा, तो इसलिए जो है वो ऐसा होगा कि यहाँ पे जो है फ्लोरीन के साथ में हायर ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलेगी। हालांकि फ्लोरीन के साथ हायर ऑक्सीडेशन स्टेट जब हम देखते हैं तो एक फैक्टर हमें और देखना पड़ता है और वो फैक्टर है स्टेरिक हिंड्रेंस। कहीं स्टेरिक हिंड्रेंस तो बहुत नहीं बढ़ जाएगा, लेकिन एस एफ सिक्स में ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बनता है, वहां स्टेरिक हिंड्रेंस इतना ज्यादा नहीं है। यदि ये छह से सात पहुंच जाता तो कचरे हो जाते, फिर उसके बाद में इसको स्टेबलाइज करना बहुत ज्यादा मुश्किल पड़ जाता। जैसा कि हमने डी ब्लॉक में देखा था, एम एन एफ सेवन नहीं मिल रहा था, एम एन एफ फोर मिल रहा था। Higher oxidation state D block में was stabilise with the oxides not with the fluorides. क्या सबको बात चमक रही है? यहाँ पर लोअर डाउन द ग्रुप जाने पर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी गिरती है due to inert pair effect, जबकि डी ब्लॉक में इसका रिवर्स होता है, लोअर डाउन द ग्रुप जाने पर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ती है।
लोअर डाउन द ग्रुप जाने पर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ती है। डी ब्लॉक एलिमेंट में higher oxidation state is stabilized by the oxides, whereas in, uh, in P block element higher oxidation state is stabilized by the fluorine. Okay बच्चों, और यहाँ नीचे जाने पर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी घटती है due to inert pair effect, जैसा कि हमको यहाँ लिखा हुआ भी दिख रहा है। ठीक, अब आता है बेटा एनामेलस बिहेवियर ऑफ ऑक्सीजन। मैंने आपको कई बार बताया है कि एनामेलस का मतलब होता है उल्टा सुल्टा। अब ये एनामेलस बिहेवियर क्यों होता है, ये बात भी हमारी कई बार हो चुकी है। छोटा size, absence of d orbital, high electronegativity, ये बेसिक रीजन है एनामेलस बिहेवियर ऑफ ऑक्सीजन का। क्लियर है बच्चों? One typical example of effect of small size and high electronegativity is presence of strong hydrogen bonding in H2O, which is not found in H2S. वो बोल रहा है छोटा साइज होने के कारण और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होने के कारण हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल हो पाती है H2O में, जबकि H2S में हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल नहीं होती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग मैंने आपको बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ा दिया था जब रिवीजन ऑफ केमिकल बॉन्डिंग करवाया था। हालाँकि मेरे पास वापस से ये टॉपिक आया है, जो सिस्टम के द्वारा लिख के आया है कि बच्चों को रिवीजन ऑफ केमिकल बॉन्डिंग करना है। मुझे कुछ नहीं है, क्लासेस लगी हुई हैं, अब तो एंड तक आपकी क्लासेस चलेगी तो रिवीजन ऑफ केमिकल बॉन्डिंग करा देंगे। इसके अलावा सॉलिड स्टेट का रिवीजन का आया और एक और चैप्टर का आया है किसी का, तो अब ये पहले पी ब्लॉक खत्म हो जाए तो उसके बाद वो वाले चैप्टर्स चालू करेंगे, है ना। बाकी मैं आप लोगों से पूछ लूँगा कि आप लोगों को क्या चैप्टर्स की आवश्यकता है। जैसे सरफेस केमिस्ट्री मुझे लगता है हरदम आवश्यकता रहती है, ये चैप्टर कभी भी क्लासेस में बहुत ज्यादा सीरियसली डेल्ट नहीं किया जाता है, इसलिए मैंने सरफेस केमिस्ट्री जैसा बोरिंग चैप्टर आपको पढ़ाया है। सॉलिड स्टेट में भी प्रॉब्लम यदि है कुछ बच्चों को तो सॉलिड स्टेट मैं रिपीट कर दूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। गैशियस स्टेट कई बच्चों को नहीं आता, हाँ ये चैप्टर मैं मान सकता हूँ। गैशियस स्टेट, थर्मोडायनेमिक्स, ये चैप्टर आपके कमजोर होते हैं और ये चैप्टर आपको पढ़ने की आवश्यकता ज्यादा पड़ती है as compare to the solid state, क्योंकि सॉलिड स्टेट एक बहुत आसान सा चैप्टर है, ज्यादा डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है। लेकिन थर्मोडायनेमिक्स और हाँ, और हाइड्रोजन भी एक चैप्टर है जो आपको पढ़ाना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता solid state is a bigger problem as such. फिर भी जो सिस्टम बोलेगा वैसा कर देंगे और मैं थोड़ी सी बात भी कर लूँगा बच्चों से बात करके, ठीक है ना। चलो वोटिंग करवा लेंगे ग्रुप पे कितना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े तो हम आते हैं the absence of d orbital, the absence of d orbital in oxygen limits the covalency to 4 in practice. ठीक है बेटा, ऑक्सीजन में कोवलेंसी ज्यादा से ज्यादा कहाँ तक जा सकती है? 4 तक जा सकती है, इसके ऊपर कोवलेंसी नहीं जाती है, ठीक है। रेयरली एक्सीड्स 2, और ये भी बात पता है कि 4 तक वो बोल रहा है कोवलेंसी, लेकिन मैं आपको बताऊँ बहुत ही मुश्किल है हजम करना 4 तक कोवलेंसी, बहुत ही रेयर चीज है। 2 के बाद कोवलेंसी बढ़ना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इसी के साथ ये सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो बेटा, नाइट्रोजन की मैक्सिमम कोवलेंसी कितनी होती है बेटा?
नाइट्रोजन की मैक्सिमम कोवलेंसी कितनी होती है? चार होती है, लेकिन हम अमोनियम आयन देखते हैं तो हमें फील रहती है। लेकिन ऑक्सीजन की मैक्सिमम कोवलेंसी जो है वो चार होती है, इसका एग्ज़ाम्पल एज सच हमें नॉर्मली देखने को नहीं मिलता है तो फील नहीं होती है। तो कल के दिन यदि एग्जामिनर ने दे दिया कि the maximum valency covalency of oxygen is four, statement is true और फॉल्स, मैं बता रहा हूँ 90 परसेंट बच्चा इसको गलत निशान लगा के आएगा। वो कहेगा यार तीन तक तो देखी एस थ्री ओ पॉजिटिव में, लेकिन हमने चार तक तो भी नहीं देखी है। क्या कहते हो यार, सही है कि नहीं? इस तरीके से अपन को एनसीईआरटी को पढ़ लेना चाहिए। वैसे मैं आपका एक कंसेप्ट बहुत क्लियर कर दूँ, एनसीईआरटी खोद खोद के नहीं पूछी जाती है, सुपरफिशियल पूछी जाती है, लेकिन फिर भी एनसीईआरटी इतनी छोटी किताब है कि आपको पढ़ लेना चाहिए इसको, ठीक है ना। ये मतलब कोई इसमें बड़ी बात नहीं है एनसीईआरटी में, बहुत छोटी सी किताब है, आराम से पढ़े, पढ़ाई में आ जाती है ना। On the other hand, in case of other elements of the group, the valence shell can be explained and covalence uh, exceeds four. मतलब अदर एलिमेंट में कोवलेंसी चार को एक्सीड कर जाती है क्योंकि वहाँ पे डी ऑर्बिटल एम्प्टी होता है। अब आते हैं बेटा रिएक्शन विद the hydrogen. हम सब जानते हैं हाइड्राइड बनाएगा, और हाइड्राइड के बारे में अब मैं आपसे पूछता हूं, आप लोग मुझे थोड़ा थोड़ा आइडिया देते जाना। हाइड्राइड्स की बात कर रहा है, चलो मुझे जल्दी से ये बात बताओ, हाइड्राइड्स की acidic strength down the group बढ़ेगी या घटेगी? हाइड्राइड्स की acidic strength down the group बढ़ेगी या घटेगी? वेरी गुड बेटा, बढ़ेगी। हाइड्राइड्स बेटा यदि आप देखो ना, ये चलता है हाइड्राइड की एसिडिटी का ऑर्डर कुछ ऐसे, ये बढ़ता हुआ क्रम, समझ गए बात को? मैंने आपको पीरियोडिसिटी में बताया था, ये एच आई, ये एच बी आर, ये एच सी एल, ये एच एफ, ये एच टू ओ, ये अमोनिया, ये सी एच फोर। सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है? एच आई है, उसके बाद एच बी आर, उसके बाद एच सी एल, उसके बाद एच एफ, फिर H two ammonia and C H four. Clear बेटा इतनी बात? डाउन द ग्रुप जाने पर, और इसके रीजंस भी समझाए थे इलेवेंथ क्लास में, जिन बच्चों ने पढ़ा है, जिनने नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, उनको उनके रिस्पेक्टेड टीचर्स ने समझाए होंगे। इधर रीजन क्या होता है बढ़ने का एसिडिक स्ट्रेंथ, इधर से इधर जाने पर एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ रही है, क्या रीजन है? बेस की स्टेबिलिटी, कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी। यार एसिड क्या, अब तो आप ऑर्गेनिक पढ़ चुके हैं ना बहुत सारी, तो अब तो आप जानते हो कि एसिडिक करेक्टर जब हम दिखाते हैं तो कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी के द्वारा दिखाते हैं। अब कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी का एक्सप्लेनेशन क्या है यहाँ पर? The negative charges more stable on more electronegative element. Eleventh में समझ में नहीं आता ये, लेकिन जब ट्वेल्थ पास हो जाते हो, रिवीजन कर रहे होते, तब ये बात समझ में आनी चाहिए कि कॉन्जुगेट बेस की stability in the period is explained by the negative charges more stable on more electronegative element. जबकि डाउन द ग्रुप कैसे एक्सप्लेन करोगे? आयोडीन तो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो डाउन द ग्रुप कैसे एक्सप्लेन करते हैं?
डाउन द ग्रुप भी आयोडाइड is more stable, तो वो साइज से एक्सप्लेन करते हैं। लार्जर साइज, एकदम सही Himanshi, larger size, larger size atom पर जो है चार्ज डिस्पर्स हो जाता है। तो आप बोलोगे सर जी सर जी कार्बन का साइज फ्लोरीन से बड़ा होता है, तो वहाँ पर ये साइज वाला फैक्टर क्यों नहीं लगा? क्योंकि पीरियड में साइज वाला फैक्टर डोमिनेटिंग नहीं होता है। साइज वाला फैक्टर डोमिनेटिंग कहाँ पर होता है? ग्रुप में होता है। पीरियड में इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला फैक्टर डोमिनेटिंग होता है। क्लियर है बेटा? तो इलेक्ट्रोनेगेटिव से एक्सप्लेन करेंगे पी, आ, पीरियड को, पीरियड की हाइड्राइड की एसिडिक करेक्टर को, और ग्रुप में एक्सप्लेन करेंगे बाय दी साइज। ठीक है बेटा? तो down the group acidic character बढ़ता जाएगा। चलो मुझे बताओ इनकी bond strength down the group क्या होगी? किसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, H2O की कि H2PO की? जल्दी से बोलोगे। Bond strength of course H2O की ज्यादा होगी, बॉन्ड लेंथ कम है, इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस ज्यादा है। भाई बॉन्ड लेंथ भी कम है और इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस भी ज्यादा है, जबकि POH में बॉन्ड लेंथ ज्यादा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस भी कम है। तो ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है मजबूत है और ये वाला बॉन्ड रिलेटिवली आसानी से टूट जाएगा। तो कौन ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा, वाटर के H2PO, water के H2PO कौन अच्छा होगा? H2PO अच्छा होगा, है ना बच्चों? H2PO ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा। तो क्या क्या डिस्कस हो गया बेटा? पहली बात डिस्कस हो गई हमारे बीच में एसिडिक स्ट्रेंथ, दूसरा बॉन्ड स्ट्रेंथ, तीसरा रिड्यूसिंग पावर, अब चौथा bond angle. Down the group bond angle hydrides का क्या होता है, बढ़ता है या घटता है बेटा? कल भी समझाया था मैंने आपको अमोनिया वाले में, डिक्रीज होता है, it decreases. In fact upon hybridisation सिर्फ H2O का बताते हैं, उसके बाद अपन हाइब्रिडाइजेशन की बात नहीं करते क्योंकि बॉन्ड एंगल लगभग 90 डिग्री के आसपास आ जाता है। एग्जैक्ट बॉन्ड एंगल हम देख लेंगे, देख भी लेना चाहिए, इस पे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। ड्रेकॉस रूल लगता है भावना, एकदम सही बोला बेटा आपने, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम। अब bond angle down the group क्या होगा बच्चों? डिक्रीज होगा। क्लियर है? अच्छा, बॉन्ड एंगल हो गया और हाइड्राइड स्ट्रेंथ हो गया। अच्छा, एमपी और बीपी, अब आया एमपी और बीपी। बेटा आपको याद है 15 वर्ष की आयु में बीपीएस में प्रॉब्लम थी, तो फिफ्टींथ ग्रुप में बीपी में वो नहीं हुआ था जो हम सोच रहे थे। अमोनिया नंबर 1 नहीं आया था, अमोनिया ठीक बीच में कन्हैया बन के बैठ गया था। क्लियर है? और सेवनटीन ग्रुप में एमपी में प्रॉब्लम होती है, सेवनटीन ग्रुप में एमपी में प्रॉब्लम होती है, स्वीट, स्वीट 16 में किसी में प्रॉब्लम नहीं होती है। स्वीट 16 का जो ऑर्डर है एकदम मस्त ऑर्डर है, मतलब एमपी और बीपी दोनों ज्यादा होगा वाटर का, क्योंकि उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, उसके बाद ऑपरेट करेगा वैन डर वाल फोर्स, इसका मतलब उसके बाद H2PO से कहानी चालू हो जाएगी। क्या सबको बात समझ में आ रही है बेटा?
क्या सबको बात क्लियर है बेटा? सिक्सटीन ग्रुप में कोई एक्सेप्शन नहीं है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण नंबर वन एमपीबीपी वाटर का है और उसके बाद वेंडरवॉल फोर्सेस, और van der Waals force molecular weight dependent होता है। जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा होता है वह वैन डर वाल फोर्स ज्यादा होते हैं। क्लियर है बेटा? अच्छा, कौन से टाइप के वैन डर वाल फोर्स यहाँ पे मिलेंगे? कीसम, डीबाई या फिर आ, लंदन फोर्सेस। कोई बता सकता है? कीसम, डिबाई या लंदन फोर्सेस, कौन सा फोर्स होगा बेटा? S two S, S two S के बीच में नहीं जाया, एस टू एस और एस टू एस के बीच में बेटा कीसम फोर्स होता है। डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन जो होता है वो कीसम फोर्स होता है। Dipole induced dipole interaction Debye force होता है, और instantaneous dipole induced dipole London force होता है। चैप्टर केमिकल बॉन्डिंग। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम आ जाते हैं बेटा, <clears throat> देख लो आप, सब कुछ हो गया, एमपी हो गया, बीपी हो गया, <clears throat> internuclear distance तो ऑब्वियस सी बात है, बॉन्ड लेंथ किसकी ज्यादा होगी, जिस एटम का साइज बड़ा होगा, और enthalpy of delta H formation हो गया, जिसकी स्टेबिलिटी ज्यादा उसका डेल्टा एच फॉर्मेशन भी ज्यादा होगा, है ना। आप देखो दो का डेल्टा एच फॉर्मेशन नेगेटिव है और बाकी सबका डेल्टा एच फॉर्मेशन जो है वो क्या है, पॉजिटिव है। उसके बाद में delta H dissociation down the group घट रहा है, डिसोसिएशन कांस्टेंट मतलब एसिडिक करेक्टर की बात कर रहा है, डिसोसिएशन कांस्टेंट मतलब के वैल्यू दे रहा होगा, तो डाउन द ग्रुप बढ़ रहा होगा। चेक 1.8 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन से लेकर के टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री जा रहा है। ठीक है बेटा, सर फॉर्मेशन में भी नेगेटिव होगी बेटा, डेल्टा एच फॉर्मेशन नेगेटिव है ना बच्चों, आपको पता है ना H two plus O two की रिएक्शन जो है एक टाइप का ऑक्सीडेशन है, क्या बोल सकते हैं अपन, हैं? तो आ, अपन पढ़ते हैं ना कि आ, जितनी भी रिएक्शंस होती हैं जिनमें कि अपन क्या करते हैं, ऑक्सीजन से रिएक्शन कराते हैं ना, कंबशन कराते हैं, तो इंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या होता है, नेगेटिव होता है ना। किन किन का इंथैल्पी ऑफ कंबशन पॉजिटिव होता है, दो ही जगह है ना इंथैल्पी ऑफ कंबशन पॉजिटिव है, कौन कौन से एग्जाम्पल है वो? वेरी गुड बेटा, N2 और F2। बाकी सब में इंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो ये कंबशन है एक टाइप का कि नहीं है बताओ? हाइड्रोजन का कंबशन हुआ ना, तो ये क्या है, इसके लिए डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव आ रही है। H2 और सल्फर के बीच की रिएक्शन वो भी नेगेटिव है, हालांकि वो कंबशन नहीं है, उसके बाद में वैल्यूज पॉजिटिव है। ओके ओके, और डेल्टा एच फॉर्मेशन बता रहा है, इसका मतलब एलिमेंटल फॉर्म से ही बनाया गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलो अब बेटा अपन आते हैं किस पे, ऑक्साइड्स पे। रिएक्टिविटी विद दी ऑक्सीजन, आपको तो पता है दो टाइप के ऑक्साइड बनते हैं, एक EO2 टाइप बनता है और दूसरा EO3 टाइप बनता है, और सबके सब जो होते हैं वो एसिडिक होते हैं नेचर में। अच्छा, डाउन द ग्रुप जाने पर किसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, EO2 टाइप की कि EO3 टाइप की? आपको क्या लगता है, down the group EO3 type बढ़ेगा कि EO2 टाइप बढ़ेगा? मतलब कौन स्टेबलाइज ज्यादा होगा? EO2 टाइप ज्यादा स्टेबलाइज होगा, है ना, due to the इनर्ट पेयर इफ़ेक्ट ठीक? अब सोचो बेटा, ये बोलता है, ठीक है ना? अब इसमें ओजोन हुआ, सल्फ़र डाइऑक्साइड हुआ, ये गैसेस होते हैं O2 और SO2 gas होता है। इसके बाद में यदि बात करें तो SeO2 जो होता है, सेलेनियम का ऑक्साइड, वो जो होता है सॉलिड होता है। लेकिन इतना फैक्चुअल नहीं पूछा जाएगा एग्ज़ाम में, ये बात मानो। कंसेप्चुअल और थोड़ा फैक्चुअल, है ना? यही एक बड़ा कंफ्यूजन है, मैं आपको बताऊँ एनसीईआरटी को लेकर के कि एनसीईआरटी एग्ज़ाम में आती तो है, पर किस एक्सटेंट तक आती है? तो एनसीईआरटी एग्ज़ाम में जो आती है बहुत सुपरफिशियल टाइप की आती है, डेप्थ में एनसीईआरटी नहीं आती है। और ये चीज़ मेरा जितना एक्सपीरियंस है, जब तक मैंने पेपर को फॉलो किया, हालाँकि मैंने पिछले दस साल में बायो देखा नहीं है सच, लेकिन उसके पहले पढ़ाया है, तो तब बायो भी काफ़ी सुपरफिशियल एनसीईआरटी से आती थी, मतलब बहुत ही सुपरफिशियल थी। अब नहीं कह सकता मैं, हो सकता है आप वो डेप्थ में पूछ रहे हो, वो आपके बायो के टीचर बताएँगे। खैर आगे बढ़ते हैं। ओके बेटा ना, लेकिन केमिस्ट्री की एनसीईआरटी तो खोद खोद के नहीं पूछी जाती है, सुपरफिशियल पूछते हैं ना। लेकिन कोई सेंटेंस जहाँ रीजनिंग वीजनिंग दी हो, वहाँ पे अपन को पढ़ लेना चाहिए। और फिर ये लगता है कि एनसीईआरटी इतनी छोटी यार, कौन रिस्क ले, है कि नहीं? तो इसलिए एनसीईआरटी पूरी चार्ट मारो, क्या कहते हो यार, कौन रिस्क ले इतनी, है ना? चलो, तो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी की बात करें तो SO2 reducing होता है, जबकि TeO2 जो होता है ऑक्सीडाइजिंग होता है नेचर में। अब ऐसा क्यों होता होगा? SO2 reducing है, इसका मतलब SO2 यदि रिड्यूसिंग है मतलब सामने वाले का रिडक्शन करेगा, मतलब खुद का क्या कराएगा? ऑक्सीडेशन कराएगा। अरे बोलो यार, सामने वाले का क्या कराएगा? रिडक्शन, तो खुद का क्या कराएगा? ऑक्सीडेशन। देखो SO2 जो होता है बेटा, जैसे मान लो जल के साथ रिएक्ट कर गया, तो ये क्या बना सकता है? SO3 बना लेता है प्लस टू एच बना देता है, ये रिडक्शन करा देगा। क्या बात क्लियर है बच्चों? समझ गए आप मेरी बात को? ये क्या करेगा? ये रिडक्शन करा देगा, समझ ल? तो द थिंग इज़ दैट, क्या बात क्लियर है बेटा सब लोग को? ये क्या करेगा? रिडक्शन करा देगा। वैसे मैं आपको बताऊँ, रिडक्टिव ब्लीचिंग सुनी है तुम लोगों ने? रिडक्टिव ब्लीचिंग सुनी है ना, इसी मैकेनिज्म के द्वारा होती है। रिडक्टिव ब्लीचिंग सुनी है ना, SO2 के द्वारा होती है। ट्वेल्थ क्लास में क्वेश्चन आता है ये खूब कि ओजोन जो होता है वो ऑक्सीडेटिव ब्लीचिंग कराता है, जबकि SO2 जो होता है रिडक्टिव ब्लीचिंग कराता है। तो उसका मैकेनिज्म बता, जब बताते तो SO3 plus two H लिख के बता देते हैं, ठीक है ना बेटा? चलो आगे बढ़े। अब देखो, यदि इसका ऑक्सीडेशन, तो आप खुद ही सोचो, ये SO2 क्या है? SO2 की रिड्यूसिंग पावर ज़्यादा है as compare to TeO2। SO2 की रिड्यूसिंग पावर ज़्यादा है एज कंपेयर टू TeO2। क्यों? क्योंकि SO2 यदि रिडक्शन कराएगा तो खुद SO3 में जाएगा। क्या TE TeO3 में जाएगा ज़्यादा या SO2 SO3 में जाएगा ज़्यादा? तो आपको पता है इनर्ट पेयर इफ़ेक्ट के कारण SO3 की स्टेबिलिटी ज़्यादा है एज कंपेयर टू TeO3, इसलिए SO3 बनने के चांसेस ज़्यादा है। तो हम ये कह सकते हैं कि SO2 SO3 में ज़्यादा जाएगा rather TeO2 going into TeO3। तो बेटा एक आश्चर्यजनक फैक्ट है, आपको याद रखना चाहिए इसको। आश्चर्यजनक क्या है, मतलब इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आश्चर्य तो नहीं होना चाहिए लेकिन इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और इंपॉर्टेंट फैक्ट ये कि SO2 reducing agent होता है जबकि TeO2 oxidising agent होता है। ये तो अपना ऑक्सीजन किसी और को चिपका देता है बल्कि, ठीक है बेटा। तो SO2 reducing agent होता है और TeO2 works as a oxidising agent. क्या मैं अपनी बात तुम लोगों को समझा पाया? मुझे लगता है ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एग्जाम में उस साल का ये डिफिकल्ट क्वेश्चन होगा जिस साल ये आएगा, ठीक है बेटा। यदि इस साल आ गया तो इस साल के डिफिकल्ट क्वेश्चन में समझा जाएगा, क्योंकि बच्चे एनसीईआरटी पढ़ते हैं लेकिन उसको समझते नहीं है, तो आखिरकार जो है वो फंस जाते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, फिर एग्जाम में याद नहीं आता अरे और क्या लिखा था वहां पे, है ना। चलो, besides EO2 type sulphur selenium tellurium forms, हाँ बेटा बता देंगे, फिजिक्स का बता देंगे, अभी रुक जाओ थोड़ा, है ना। Besides EO2 type sulphur selenium tellurium also forms EO3 type of oxide. SO3, SeO3, TeO3, both type of oxides are acidic in nature. मतलब SO2 type और मतलब MO2 type और MO3 type दोनों ही एसिडिक होते हैं नेचर में। चलो ये बात हमारे लिए आसान हो गई, हमें ये याद नहीं रखना पड़ेगा कौन सा एम्फोटेरिक था और कौन सा एसिडिक था और कौन सा बेसिक था। लास्ट टाइम ऐसे हम फंस गए थे, है ना। तो यहाँ पे ये वाली प्रॉब्लम नहीं है। सिक्सटींथ में सब एसिडिक है, सेवनटीन्थ में तो हो गई सब एसिडिक, ठीक। तो अपन ने मान लिया कि ऑक्साइड जो होते हैं सिक्सटींथ के और सेवनटीन्थ के सब एसिडिक होते हैं। क्या बात क्लियर है बेटा? और ये क्वेश्चन लास्ट ईयर एग्जाम में आ भी चुका है, C L two O seven का नेचर पूछा गया था कैसा होता है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। फिफ्टींथ ग्रुप में सारे ऑक्साइड एसिडिक नहीं थे, जो फिफ्टीन में पढ़ाया था उसको अच्छे से याद करना है। Now reaction towards the halogen, तो ऑब्वियस सी बात है कि हेलोजन के साथ सब रिएक्ट कर जाएंगे और रिएक्ट करके के E X two type, E X four type and E X six type बनाएंगे। दुनिया जानती है ई एक्स सिक्स टाइप के बनने के चांसेस डाउन द ग्रुप कम होते जाएंगे। In fact chloride, bromide, iodide E X six type बनाए गए नहीं ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस, बल्कि जो आ, आ, मतलब छह वाला स्ट्रक्चर है, मतलब जो M, M x six type का स्ट्रक्चर वो एस एफ सिक्स में मिलता है। एस एफ सिक्स स्टेबल होता है, एस एफ सिक्स का ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर होता है, वो स्टेबल होता है। लेकिन आप बाकी में सोचो कि ऐसा ही स्ट्रक्चर बना ले क्लोरीन के साथ, ब्रोमीन के साथ, आयोडीन के साथ, तो स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण वो स्टेबलाइज नहीं हो पाएगा और टूट जाएगा। तो हेक्साहेलाइड जो होता है वो सल्फर ही सिर्फ बनाता है, और वो भी सॉरी हेक्साहेलाइड जो होता है वो फ्लोरीन बनाता है, एस एफ सिक्स। क्या बात क्लियर है सबको? और एस एफ सिक्स स्टेबल होता है not due to, अब एस एफ सिक्स स्टेबल है Not due to thermodynamic effect but due to kinetic effect. अब मेरी बात को समझना, ये शब्दों के मतलब क्या है, थर्मोडायनेमिक या काइनेटिक। मेरा कहने का मतलब, मेरा कहने का मतलब ये है कि एस एफ सिक्स में एस एफ बॉन्ड उतना स्टेबल नहीं होता है, क्योंकि एस एफ फोर को यदि पानी में मिला दिया जाए तो उसका हाइड्रोलिसिस झमाझम होता है। तो इसका मतलब एस एफ बॉन्ड यदि स्टेबल होता तो हाइड्रोलिसिस नहीं होता, जैसे कि एन एफ थ्री में हाइड्रोलिसिस नहीं होता है क्योंकि एन एफ बॉन्ड स्टेबल होता है। लेकिन एस एफ सिक्स में ऐसा नहीं है कि इसका हाइड्रोलिसिस इसलिए नहीं होता क्योंकि एस एफ बॉन्ड स्टेबल होता है। यदि एस एफ बॉन्ड स्टेबल होता है तो एस एफ फोर का भी हाइड्रोलिसिस नहीं होता, लेकिन एस एफ फोर का तो झमाझम हाइड्रोलिसिस होता है। तो एस एफ सिक्स का हाइड्रोलिसिस नहीं होने का कारण है स्टेरिक हिंड्रेंस। छह बैठ सकते थे, छह बैठ चुके हैं। अब वाटर इधर यदि अटैक करने की कोशिश करेगा तो उसके पास कोई जगह खाली नहीं है जहां से वो अपने लोन पेयर को इसकी ओर बढ़ा दे। ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस ये नहीं हो पाएगा। हाँ, यदि आप हाइड्रोलिसिस कराना चाहते हो तो ड्रास्टिक कंडीशन करो जो कि ऐसे बॉन्ड तोड़ देगी, जगह खाली हो जाएगी, फिर एच टू आकर के यहाँ पे अटैक कर सकता है, अदरवाइज नहीं होगा। It is like C C L four, वहां भी तो हाइड्रोलिसिस नहीं होता था, लेकिन यदि ड्रास्टिक कंडीशन करा दो तो सी सी एल फोर का हाइड्रोलिसिस हो जाता है, क्योंकि सी सी एल फोर के बॉन्ड टूट जाते हैं, जगह खाली हो जाती है, वाटर का अटैक हो जाता है। चलो बच्चों, क्या सबको बात समझ में आ गई? तो काइनेटिक का मतलब समझ में आया और थर्मोडायनेमिक का मतलब समझ में आया। थर्मोडायनेमिक और काइनेटिक दोनों शब्द आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। हम्म, क्या बात क्लियर हो गई सब बच्चों को? जल्दी जल्दी बोलो, हाँ हाँ बोलो, आगे बढ़ जाएं। ओके, एक मिनट का टाइम देता हूं, इसकी फट दी से रीडिंग मार लो जो लिखा हुआ है सामने। Element of group 16 form a large number of halide of type EXX, EX4 and EX2, where E is an element of group and X is halogen. The stability of halide decreases in the order fluoride, chloride, bromide and iodide. बेटा मेरी वॉइस आ रही है क्या बच्चों? मेरी समझ में तो वॉइस आ रही होगी, मेरी आवाज आ रही है क्लियरली? यस, ऑल फाइन। बेटा आपको जिनको नहीं आ रही, मीटिंग से बाहर जाके अंदर आ जाओ, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। Fluoride, chloride, bromide, iodide. Stability का ऑर्डर सबसे ज्यादा स्टेबल फ्लोराइड होते हैं, फिर क्लोराइड, फिर ब्रोमाइड, फिर आयोडाइड होते हैं। क्या ये कॉमन सेंस से बात समझ में आती है? Among the hexahalide, hexafluoride are only stable halides. Halides में सिर्फ हेक्साफ्लोराइड स्टेबल होते हैं। मैंने ये नहीं कहा आपसे सिर्फ एस एफ सिक्स मिलता है, मैंने ये कहा कि हेक्साहेलाइड में सिर्फ फ्लोराइड्स मिलते हैं। <clears throat> All hexafluorides are gaseous in nature. All hexafluoride are gaseous in nature, मतलब S E F six भी बन रहा होगा। क्लियर है बेटा? और सब कैसे होते हैं? गैशियस होते हैं नेचर में। They have octahedral structure. हालांकि यहाँ पे किसी बच्चे को लग सकता है सर गैशियस नेचर क्यों क्यों है, इनका मॉलिक्यूलर वेट तो अच्छा खासा हाई होना चाहिए। विधि बेटा आपको ही सिर्फ वॉइस नहीं आ रही है, बाकी लोगों को आ रही है। खैर how would Vidhi no कि मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि उसको तो वॉइस ही नहीं आ रही है।
चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। ऑल हेक्सा मैं बता रहा था गैशियस क्यों होते हैं, मैं बता रहा था गैशियस क्यों होते हैं। विधि बहुत परेशान कर रही है, मैं उसको आंसर दे दूँ। ओके चलो <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। अपन बात करते हैं कि आ, ये गैशियस क्यों होते हैं। तुम लोग को लगता है ऐसा, तुम लोग को ऐसा, अच्छा जल्दी से मेरे को बताओ ये बात, थोड़ा थोड़ा डिस्कशन हम लोग के बीच में होते रहना चाहिए ना। क्या तुम लोग को आश्चर्य नहीं होता ये सारे के सारे गैस क्यों हुए? अरे यार मॉलिक्यूलर वेट तो अच्छा खासा होगा ना यार, मॉलिक्यूलर वेट तो अच्छा खासा होगा ना। अभी हमने देखा SeO2 जो है वो सॉलिड है, SeO2 जो है सॉलिड है, तो SeO2 यदि सॉलिड है तो इनको भी सॉलिड हो जाना चाहिए था यार, इनका मॉलिक्यूलर वेट भी तो अच्छा खासा है, I2 solid होता है, इनका मॉलिक्यूलर वेट तो अच्छा खासा है। तो मैं आपको बताऊँ ऐसा क्यों होता होगा। आप देखो हेक्साफ्लोराइड्स होते हैं, अब फ्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज खूब सारा हो जाएगा। अरे बोलो हो, फ्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज खूब सारा हो जाएगा। अरे मेरी बात को सुनो, अनस्टेबल बॉन्ड से क्या होता है बेटा, अनस्टेबल अनस्टेबल बॉन्ड नहीं, बच्चे यही नहीं समझते कि intermolecular force of attraction अलग चीज होती है और जो कोवलेंट बॉन्ड बनता है वो अलग चीज है यार। गैशियस स्टेट में जब कोई चीज जा रही है तो इसका मतलब SF6 और SF6 के बीच का बॉन्ड आपको देखना है, वो वैन डर वाल्स फोर्स है, वो कमजोर तो कैसे होगा, उसका तो मतलब बहुत सारा मॉलिक्यूलर वेट है, उसको तो स्ट्रांग हो जाना चाहिए ना बेटा। तो स्ट्रांग क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि यहाँ सब फ्लोरीन है और सारे फ्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज है। आप सोचो जो पूरा स्ट्रक्चर होगा क्या वो नेगेटिव चार्ज से घिरा हुआ होगा? बोलो बेटा, क्या पूरा स्ट्रक्चर नेगेटिव चार्ज से घिरा हुआ होगा? और यदि पूरा स्ट्रक्चर नेगेटिव चार्ज से घिरा होगा बच्चों, तो क्या आपको नहीं लगता ऐसा कि वहाँ पर रिपल्शन रिपल्शन खिल जाएगा? और यदि रिपल्शन रिपल्शन ज्यादा हो गया बेटा तो आप जानते हो कि वो आपस में अट्रैक्शन नहीं करेगा। आया कि नहीं आया? आया ना बेटा। CCl4, CF4, इनके जो बॉइलिंग पॉइंट होते हैं ना, एक्सपेक्टेशन से बहुत कम होते हैं। रीजन सिंपल क्या है, वही नेगेटिव चार्ज जो आ जाता है, उनका पूरा आभा मंडल नेगेटिव चार्ज से कवर होता है। अब एक CCl4 जब दूसरे CCl4 के पास, या स्पेशली एक CF4 दूसरे CF4 के पास जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है यार कि उन दोनों के टकले पे क्या है, नेगेटिव नेगेटिव चार्ज का खूब सारा आभा मंडल है। तो नेगेटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करेगा, रिपेल करना चालू कर देगा। रिपेल करेगा तो ऑब्वियस सी बात है क्या हो जाएगा वहाँ पे आ, उनका नेचर गैशियस हो जाएगा, उनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएँगे। क्लियर है बच्चों? चलो आगे बढ़ते हैं। SF6 is exceptionally stable due to due to what? Due to steric hindrance. अब ये हर्षित ने पूछा है sir H I more acidic है तो कॉन्जुगेट बेस आयोडाइड की स्टेबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए ना? बिल्कुल बेटा, और होती ही है।
बिल्कुल हर्षित, और होती ही है आयोडाइड की stability. Conjugate base iodide is more stable than bromide than chloride than fluoride, correct है। लेकिन बेटा इसमें भी हमें ये देखना पड़ेगा मीडियम कौन सा है, समझ रहे हो आप मेरी बात को कि मीडियम कौन सा है। तो जनरली अपन ये जो फैक्टर्स ले रहे हैं वो किसमें दे रहे हैं, एक्वस मीडियम में ले रहे हैं, समझ रहे हैं बेटा बात को। अपन एच आई को यदि बिना एक्वस मीडियम के लेंगे तो थोड़ी ना बात बन पाएगी। तो आयोडाइड की स्टेबिलिटी गैशियस मीडियम में और एक्वस मीडियम में अलग-अलग वेरी करती है, ठीक है ना बेटा। चलो ना, okay, reactivity towards halogen. Sir steric hindrance तो अनस्टेबल बनाता है, तो फिर एस एफ सिक्स को स्टेबल क्यों? अरे बेटा स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण वो स्टेबल इसलिए है, तुम समझे नहीं, एस एफ सिक्स के बनने में स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है। एस एफ सिक्स तो बन गया विदाउट स्टेरिक हिंड्रेंस, बट यदि एस एफ सिक्स पे किसी का अटैक हुआ वाटर का, तो जो है वो उस वाटर के अटैक को नहीं होने देगा, उस वाटर के लिए स्टेरिक हिंड्रेंस है। ए बेटा बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी बोल, आ गई ना समझ में? हाँ ठीक है ना, ठीक है विकास, आ गया बेटा समझ में, ठीक है ना, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। Now reactivity towards the halogen, ये तो हो गया है ना। Amongst the tetra fluorides, SF4 is a gas, SeF4 is a liquid and TeF4 is a solid. अब देखो आपको मेरी बात चमक गई होगी, वहाँ पे हेक्साफ्लोराइड सारे के सारे गैस थे, लेकिन यहाँ पर SeF4 liquid है और TeF4 तो सॉलिड हो गया। तो क्या बात समझ में आ गई सब बच्चों को? देखो कितना, नहीं तो आश्चर्य हो जाता ना कि मॉलिक्यूलर वेट उसका ज्यादा था और सेम ही टाइप के कंपाउंड है, तो वो गैस हो गए और ये लिक्विड सॉलिड कैसे हो गए? तो यहाँ उतना नेगेटिव चार्ज नहीं रहा होगा एंड देयरफॉर वो आपस में, आपस में इंटरेक्शन कर सकते हैं। अब बेटा इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इनका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? एस एफ सिक्स का hybridisation S P three D two होता है, ऑक्टाहेड्रल उसका शेप होता है, या फिर square planar bi square planar S P three D two होता है ना, S P three D two क्या आ जाएगा, स्क्वायर प्लेनर बाई पिरामिडल हो जाएगा। S P three D hybridisation होता है एस एफ फोर में, आप सबको पता होगा एक लोन पेयर होता है, चार बॉन्ड पेयर होते हैं, क्लियर है बेटा इतनी बात। और यहाँ पर trigonal planar bipyramidal, trigonal planar bipyramidal जो है वो होगा ज्योमेट्री, और जो शेप होता है एस एफ फोर का वो होता है सीसॉ शेप, या फिर डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल भी बोल देते हैं, है ना, या फिर डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल भी बोल देते हैं, या सीसॉ शेप बोल देते हैं, है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में अपन आगे बढ़े, geometry is also regarded as seesaw geometry. अब देखो यहीं से कंफ्यूजन होता है, क्योंकि क्या है एनसीईआरटी कभी-कभी ऐसी बातें लिख देती है, है ना। अब क्या लिख दिया, this geometry is also regarded as seesaw geometry, जबकि ज्योमेट्री में अपन लोन पेयर को जगह देते हैं तो यदि कायदे से देखा जाए तो इसकी जो ज्योमेट्री है वो ज्योमेट्री इसकी होगी ट्राइगोनल प्लेनर बाई पिरामिडल और इसका शेप होगा सीसॉ शेप। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? जब भी आप कोई भी, हाँ ये शेप है, ये शेप है, लेकिन एनसीईआरटी ने ज्योमेट्री लिख दिया और यही हुआ पिछले दो तीन साल में उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा था जिस क्वेश्चन के अंदर उन्होंने ज्योमेट्री लिखा था लेकिन शेप जो जो शेप था वो उन्होंने माना था। तो इसलिए अपन को फिर एनसीईआरटी, इसका मतलब क्या किया, एनसीईआरटी से लाइन पिकअप की और वही क्वेश्चन बना दिया। तो अब अपन यहाँ सावधान हो जाएँगे कि एनसीईआरटी ने एस एफ फोर की ज्योमेट्री क्या दी है। 2016 में शायद क्वेश्चन था, हाँ हो सकता है, लेकिन बच्चों अपन गलत तो नहीं पढ़ सकते क्योंकि हर बार एग्जामिनर एक जैसा करेगा ये जरूरी नहीं है। तो अपन देख लेंगे एनसीईआरटी में कहाँ पे ऐसा पाप कर दिया है, जहाँ पाप किया उसको अंडरलाइन कर लेंगे। यदि यही एग्जैक्ट क्वेश्चन आया क्योंकि लाइन टू लाइन एनसीईआरटी आ रही है तो अपन सीसॉ ज्योमेट्री लगाएँगे और हँसते हुए बाहर आ जाएँगे कि ठीक है भैया हम तो एनसीईआरटी का निशान लगा के आ गए, अब जो हो सो हो। क्लियर है बेटा? अब एक सुपर पाप आने वाला है, an element except oxygen form dichloride and dibromide. ये बेटा गलत है, आपको दिख रहा होगा यहाँ ऑक्सीजन लिखा हुआ है, और यदि आप लोगों ने भी अपनी एनसीईआरटी खोल के रखी है तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपकी एनसीईआरटी में यहाँ ऑक्सीजन नहीं सेलेनियम लिखा होगा। क्या किसी बच्चे की एनसीईआरटी में सेलेनियम लिखा हुआ है? लिखा है बेटा। तो जिन बच्चों ने अपनी एनसीईआरटी खोल के रखी है उन्होंने देख लिया सेलेनियम लिखा हुआ है। तो जिनकी एनसीईआरटी में ऑक्सीजन लिखा है उसको काट के सेलेनियम कर दो, क्योंकि सेलेनियम जो होता है डाइक्लोराइड डाइब्रोमाइड नहीं बनाता है, सेलेनियम डाइक्लोराइड डाइब्रोमाइड नहीं बनाता है, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन और सल्फर बनाते हैं। सेलेनियम टेलुरियम इनके बहुत ज्यादा स्टेबल एज सच नहीं होते हैं। क्लियर है बेटा इतनी बात? बॉन्ड लेंथ बढ़ जाती है, काफी सारी बॉन्ड लेंथ बढ़ जाती है। फिर मैं आपको मिडिल रो एनोमली भी पढ़ाने वाला हूं, उसमें भी इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया दे दूँगा। ओके बेटा, तो यहाँ पे आंसर क्या देना है आपको, सेलेनियम लगा देना है। ठीक है बेटा, all forms, all element forms dichloride and dibromide except for selenium, except for selenium. लेकिन इनके मोनोहेलाइड्स मिलते हैं, सेलेनियम का मोनोहेलाइड आपको मिल जाएगा और सेलेनियम का मोनोब्रोमाइड भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, टीई और पीओ बनाता है। देखो बेटा, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी डाटा उन्होंने लिखा है एक्सेप्ट सेलेनियम, लेकिन आप अच्छी किताबें पढ़ोगे तो सुनो मेरी बात को ध्यान से बच्चों, है ना, यदि आप अच्छी किताबें पढ़ोगे तो उनमें वो लिख देगा कि डाउन द ग्रुप चाहे सेलेनियम हो, चाहे टेलूरियम हो, चाहे पोलोनियम हो, उनके अंदर स्टेबिलिटी नहीं होती है डाई ब्रोमाइड या डाई क्लोराइड बनाने की। करेक्ट है बेटा। और अच्छा लिटरेचर पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि सेलेनियम डाइक्लोराइड और डाइब्रोमाइड दोनों बनते हैं।
समझ गया आप मेरी बात को? सेलेनियम डाइक्लोराइड और डाइब्रोमाइड दोनों बनते हैं, लेकिन गैशियस स्टेट में बनते हैं, लिक्विड और सॉलिड स्टेट में नहीं बनते। यदि HCl को SeO2 को साथ में रख दिया जाए तो डेफिनेटली वो है सेलेनियम डाइक्लोराइड डाइब्रोमाइड बना देता है। लेकिन जो एनसीईआरटी ने लिखा हमको वो मानना है। बहुत ज्यादा साइंटिफिक बात चल नहीं रही है। यदि रियल केमिस्ट्री की बात पे जाएँगे तो फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। क्लियर है बेटा इतनी बात? तो अपन ने तो इतना डिस्कशन कर लिया, आपने क्वेश्चन पूछा तो मैंने आपको उत्तर दे दिया, लेकिन रियलिटी क्या है? रियलिटी ये है कि एग्जाम में वही निशान लगाना है जो एनसीईआरटी में आ रहा है। बट यदि केमिस्ट्री की बात की जाए तो मैंने आपको फिर केमिस्ट्री बोल दी है बेटा। अब दो टाइप की केमिस्ट्री बनती है। अभी फिलहाल जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो क्या है, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी है। तो मेरा फोकस है आपका नीट निकल जाए, समझे बात को? जिस दिन मेरा फोकस ये होगा कि केमिस्ट्री पढ़ानी है, इससे बहुत अलग पढ़ाऊँगा और बहुत अच्छा पढ़ाऊँगा, लेकिन उस बहुत अच्छे की आज वैल्यू बची नहीं है, आपको भी पता है। एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ क्या आ रही है, एनसीईआरटी आ रही है। एनसीईआरटी की line as it is pickup होती है, तो अपन तो उसको चल रहे हैं, ठीक है ना बच्चों? दिल मार के पढ़ना है। आप भी, मुझे पता है आपको बहुत सारा पढ़ने का शौक है, आपको लगता है और अच्छा आना चाहिए और अच्छा होना चाहिए, मुझे भी बहुत पढ़ाने का शौक है, आ, लेकिन आपको पता है कि हम कुछ कर नहीं सकते इसमें, आना वही है जो एनसीईआरटी में दिया है। तो let us focus on that. आपके पढ़ने के सारे शौक मेडिकल कॉलेज में जाके पूरे कर लेना। हाँ डेफिनेटली। अब मैं पढ़ाते हुए थोड़ा सा उतना एंजॉय नहीं करता, because definitely क्या कहते हैं, लिटरेचर uh, पढ़ने का आनंद खत्म होता जा रहा है। खैर जो भी हो, अपन को तो एग्जाम निकालना है, यही। सर क्या क्या नहीं समझा मैं बेटा, तुम कट करके क्या लिखा है सर, क्या काट के क्या लिखना है, रिपीट प्लीज। अरे बच्चे, ऑक्सीजन यदि वहाँ लिखा है तो ऑक्सीजन काट दे और इसकी जगह सेलेनियम चूज कर ले। यदि ऑलरेडी सेलेनियम लिखा है तो कुछ नहीं काटना है, समझ गए? कुछ लोगों की एनसीईआरटी में ऑक्सीजन लिखा होगा, उसको काट के सेलेनियम कर दो। जिनकी एनसीईआरटी में ऑलरेडी, ठीक है, सेलेनियम है, वो कुछ मत काटना। चलो आओ आगे बढ़े और आगे पढ़े। अच्छा सुनो बेटा एक बात, जो डाइमेरिक हेलाइड्स होते हैं ये क्या है बेटा? ये मोनोहेलाइड्स है। ये क्या है? मोनोहेलाइड्स है। तो सेलेनियम के जो मोनोहेलाइड होते हैं it undergo disproportion reaction. Selenium के जो मोनोहेलाइड होते हैं बेटा, they undergo disproportion reaction. These dimeric halides undergo disproportion reaction. Correct है बच्चों? ओके बच्चों, आगे बढ़ जाएँ बच्चों। चलो ये लाइन जल्दी से पढ़ लो एक बार, क्योंकि क्या है ना, इसमें ये ऊपर वाली लाइन इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको पढ़ाई है, ये ऊपर वाली लाइन इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको पढ़ाई है, लेकिन इसमें ऑक्सीजन काट के सेलेनियम करना है। तो ये पैराग्राफ आप अच्छे से पढ़ लो। देखो अभी आया नहीं है दो चार साल में इस पे क्वेश्चन, और आने का चांस खूब बढ़िया है, तो पढ़ लेना चाहिए।
अब जैसे ये वाला क्वेश्चन इधर दे दिया है ना तो आप समझ लो कि ऑर्डर आ जाएगा। समझे बात को? और रीजन भी यही वाला आ जाएगा। ड्यू टू डिक्रीज क्या बोल रहा है? S two S is less acidic than S two T Y it is due to decrease in bond dissociation enthalpy acidic character increase अब सुनो बेटा, क्या तुम्हें मेरी बात समझ में आ गई ना? सुनो तो मेरी बात को। ये एक बहुत ही मतलब फर्जी टाइप का कारण है, सच बात तो ये है। समझे आप मेरी बात? बहुत ही फर्जी टाइप का कारण है ये कि भाई बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी जो है वो घट रही थी इसलिए ऐसा हो रहा था। ये बहुत ही ज़्यादा फर्जी टाइप का कारण है, मैं आपको बता रहा हूँ। इस कारण के आधार पर यदि एसिडिक करेक्टर लगाओगे ना तो पच्चीसियों जगह गलती हो जाएगी आपसे एसिडिक करेक्टर लगाते हुए। लेकिन आपको इसको पढ़ लेना है, क्योंकि यदि एग्जामिनर ने मान लो कल के दिन ये क्वेश्चन आपको दे दिया और रीजन दिया, और रीजन में यदि ये वाला रीजन लिखा होगा, आप समझ जाओ बेटा उसको क्या, क्या रीजन पसंद है। समझे आप मेरी बात को? तो अपन को ये वाला रीजन एक बार देख लेना है। जनरल क्वेश्चन आएगा तो फिर अपन को कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी ही लेनी है। ठीक है बेटा? बेटा आप सही बोल रहे हो, आप सही बोल रहे हो कि कॉन्जुगेट वो साइज़ वाला फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन यदि वो ऑप्शन में नहीं हुआ, ये वाला ऑप्शन में हुआ तो क्या करोगे बच्चे? एनसीईआरटी चूज़ करोगे कि वहाँ पे अपना नॉलेज दिखाओगे? अगले आदमी ने यदि वहाँ पे लिखा S two S is less acidic than S two T E, the reason is, Hrithik यदि दोनों हुए और क्वेश्चन ये हुआ तो मैं आपसे बोल रहा हूँ आप यही वाला निशान लगा के आना। कारण उसका क्या है समझ में तो आ रहा है किस सोर्स से चूज़ किया है यार। क्वेश्चन देखते ही समझ में नहीं आ जाएगा। एनसीईआरटी की लाइन डायरेक्टली चूज़ करी है, एग्जाम्पल 7.11 है, उसका रीजन उसने ये दिया था तो अपन उसे चूज़ कर लेंगे यार, क्योंकि इसको अपन चैलेंज भी कर सकते हैं। अपन कह सकते हैं ना कि मालिक तुमने ही तो अपनी किताब में लिखा था ये बात, सरकारी किताब में ये बात लिखी हुई है, चलो इस पे और बहस नहीं करते। ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई। हर्षित समझा दिया बेटा। पहली बात तो ये बातें करना बिल्कुल ही बंद कर दो, बोथ आ गया तो क्या होगा, ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा हो गया तो क्या होगा, ऐसा कभी एग्ज़ाम में होता नहीं है। समझे बात को? ऐसा कभी एग्ज़ाम में नहीं होता है। लेकिन आप यदि आपको दिख गया कि क्वेश्चन एग्जैक्टली ये है और नीचे यही वाला रीजन दिया, यही वाला रीजन सेलेक्ट कर लेना, because NCERT ने ये दिया है। ठीक है बेटा। बट मोस्ट करेक्ट रीजन यदि केमिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो कॉन्जुगेट बेस वाला है, ये महाफर्जी रीजन है। चलो आगे बढ़ते हैं, इस पे किसी प्रकार की कोई बहस और दिमागबाजी मत लगाओ, ठीक है ना। एग्जामिनर बेटा इतना ही सोच रहे होते तो कम से कम वैल्यूज तो बदल देते। इसको एग्ज़ाम कहते हैं क्या? 44 क्वेश्चन डायरेक्टली एनसीईआरटी से दे दिए जस के तस, इसे एग्ज़ाम कहते हो जिसमें तीन चार क्वेश्चन में सिर्फ़ वैल्यू बदल पाए, बाकी क्वेश्चन में ना वैल्यू बदल पाए ना कुछ भी <laughs> बदल पाए। तो आपको लग रहा है ऐसा कि एग्जामिनर्स बहुत बड़ा कोई इनोवेशन कर रहे हैं? कुछ नहीं कर रहे हैं, जैसा का तैसा पेपर उठा करके दे देते हैं। क्लियर है ना? तो इसमें बहुत ज्यादा एनालिसिस मत करो। तुम लोग की मैं चिंता समझ रहा हूँ, तुम लोग की चिंता समझ रहा हूँ, तुम अभी यंगर हो और तुम्हारे अंदर ऊर्जा है और तुम चाहते हो एग्ज़ाम का स्तर अच्छा होना चाहिए। बेटा हमारे और तुम्हारे चाहने से क्या होता है, बनाने वाले को भी बात सोचनी चाहिए कि एग्ज़ाम का स्तर अच्छा करें जिससे कि इंटेलिजेंट डॉक्टर हो जो समाज के लिए अच्छा काम कर पाए। चलो खैर, ओके बेटा, अब आते हैं अपन प्रिपरेशन ऑफ़ डाई ऑक्सीजन पे। तो बच्चों कितना सरल है, सबसे पहले KClO3 को गर्म कर दो, है ना, KClO3 को हीट कर दो। आपको मैंने पढ़ाया है सरफेस केमिस्ट्री का, जिसने रिवीजन कर लिया है वो बच्चा मुझे बता सकता है यहाँ कैटलिस्ट कौन सा है। देखें किस बच्चे ने पढ़ा सरफेस केमिस्ट्री जो मैंने अभी अभी वीडियो आपको भेजा है। MnO2, अच्छा यहाँ तो लिखा हुआ भी MnO2, हाँ MnO2 correct है, मैंने पढ़ाया था उसके अंदर आपको बताया था MnO2 works as a catalyst over there. अभी जो सरफेस केमिस्ट्री भेजा है उसके अंदर पढ़ाया था, ठीक है, और चलो लिखा हुआ भी था। अब सोच बेटा, इसके अलावा thermal decomposition of oxides of metal of low which are low in electrochemical series. अरे लो से क्या मतलब है? लो से मतलब ये है कि उनकी रिएक्टिविटी ही कम होती है, तो जिनकी रिएक्टिविटी कम होती है ऑक्सीजन को होल्ड नहीं करेगा। तो सोच, इनका डेल्टा जी फॉर्मेशन पॉजिटिव बहुत जल्दी हो जाता है। याद करो वो इलिंग्राम डायग्राम याद आया, मैंने बोला था बहुत जल्दी ये क्रॉस कर जाती है लाइन यहाँ पर, ये डेल्टा जी बराबर जीरो लिखा था इसके लिए। अरे यार तुम लोग को याद भी है कुछ के नहीं है? डेल्टा जी बराबर जीरो लिखा था इसके लिए, और मैं मेटलर्जी में पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था, है ना? और बोला था इनके लिए ये ग्राफ बहुत जल्दी क्रॉस हो जाता है, ये टेम्परेचर था इस तरफ और ये डेल्टा जी था इस तरफ, बाकियों के लिए काफी लेट कुछ यूँ यूँ ग्राफ चलते रहते थे, कार्बन गिव कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए ग्राफ कुछ ऐसा चलता था, याद आया आप लोग को? तो बेटा थर्मल रिडक्शन इसको बोलते थे, याद करो थर्मल रिडक्शन शब्द प्रयोग किया था कि नहीं किया था? बस तो ये क्या है बच्चों, ये है थर्मल रिडक्शन। ये एजी और एचजी में होगा, जबकि पीबी में Pb3O4 mixed oxide होता है, और PbO2 आपको पता है ना, Pb3O4 mixed oxide होता है बच्चों। और Pb3O4 में क्या क्या चीजें होती हैं, PbO होता है और PbO2 होता है, तो दो मोल इसका हो जाएगा, एक मोल इसका हो जाएगा PbO2 का। क्या आपको पता है इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण PbO2 की स्टेबिलिटी ज्यादा नहीं होती, तो वो PbO में कन्वर्ट होना चाहेगा। तो लास्ट के दो एग्जाम्पल में क्या लगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट। शुरू के दो एग्जाम्पल में क्या लगा, डेल्टा जी फॉर्मेशन जो है बहुत जल्दी लो टेम्परेचर पे ही पॉजिटिव आ जाएगा। क्लियर है बेटा? तो जरा सा टेम्परेचर बढ़ाया नहीं कि टूट जाएँगे। आया कि नहीं आया? आया कि नहीं आया? क्लियर है बेटा इतनी बात? ठीक है। सरफेस केमिस्ट्री की वीडियो बेटा आ चुकी है, मैं आपको पोस्ट कर चुका हूं, टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं।
जो लोग टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं है मुझे बताना, आखिरी में नंबर बता दूँगा, उस पर जुड़ जाना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हाइड्रोजन परऑक्साइड, क्या हाइड्रोजन परऑक्साइड को हीट कर दे तो ऑक्सीजन दे देगा बेटा? सोच, ये वाला बॉन्ड स्टेबल है क्या अनस्टेबल है? अरे बोलो यार, ये वाला बॉन्ड स्टेबल है क्या अनस्टेबल है? जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो, क्या ये वाला बॉन्ड स्टेबल है क्या अनस्टेबल है? टुक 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 टुक, ये वाला बॉन्ड जो है वो अनस्टेबल है। क्या इसको मैं हीट कर दूँ, क्या मैं इसको हीट कर दूँ तो ये H two O plus half O two बना देगा। इसको मैं हीट कर दूँ तो ये H two O plus half O two बना देगा, तो क्या ये ऑक्सीजन ढोल देगा, ऑक्सीजन बाहर निकाल देगा बेटा। तो कोई भी ऐसी चीज जिसके पास ऑक्सीजन बहुतायत में हो, जिसके पास ऑक्सीजन बहुतायत में हो, उसको आपने हीट किया तो वो O2 दे देगा। चाहे K M N O four को हीट कर दे, चाहे K two C R two O seven को हीट कर दे, चाहे K C L O three को हीट कर दे, वो सब जो होते हैं वो ऑक्सीजन को दे देते हैं। चलो ये रिएक्शंस भी नीचे लिखी होंगी, नहीं लिखी है कोई बात नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए। क्या बोला मैंने अभी भी? मैंने बोला K two C R two O seven को हीट कर दे तो क्या दे देगा? ऑक्सीजन गैस इवॉल्व कर देगा। के एम एन ओ फोर को हीट कर दे तो क्या दे देगा? ऑक्सीजन दे देगा। ठीक है बेटा, चलो ये पता होना चाहिए आपको, इंपॉर्टेंट ही है ना। अब आगे बढ़ते हैं। यदि लार्ज स्केल पे हमें ऑक्सीजन बतानी है तो वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस कर दो। लार्ज स्केल पे बनानी तो वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस कर दो, एनोड पे O2 gas evolve हो जाएगी। क्लियर है बेटा? और हाइड्रोजन रिलीज होगी कैथोड पे। क्लियर? और इंडस्ट्री तैयार करना है तो एयर ले आओ। एयर को आप क्या करो, एयर से सबसे पहले वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड निकाल लो। एयर से वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव कर दो और उसके बाद आपको क्या मिल जाएगा, N2 और O2 मिल जाएगा लिक्विड स्टेट में। फिर उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन आप करते रहो और फाइनली आपको प्योर O2 मिल जाएगा। क्लियर है बच्चों सबको इतनी बात? किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। चलो अब आते बेटा डाई ऑक्सीजन। क्या दुनिया जानती है कि डाई ऑक्सीजन कलरलेस होती है? यदि कलरफुल होती बेटा तो हमको दिखाई देती। क्या ऑक्सीजन में ओडर होती है कि नहीं होती है? यदि ओडर होती तो अपन को गंध आती। हम्म, जिस चीज को अपन जिंदगी भर से सूंघ रहे हो उसकी गंध तो वैसे ही खत्म हो जाएगी, रिसेप्टर्स तो वैसे ही उसके प्रति अकोमोडेट हो जाएँगे। सोचो यदि हमारे कमरे में सेंट डाला रहे तो थोड़ी देर बाद रिसेप्टर काम करना बंद कर देता है। कोई बाहर से आता है बताता अरे यार तुम्हारे कमरे में बड़ी खुशबू आ रही है, है ना। तो द थिंग इज दैट जो गैस अपन जीवन भर से सूंघते आ रहे हैं, बरसों से, जन्मों जन्मों से, पीढ़ियों से, एवोल्यूशन में क्या उस गैस की गंध आती है हमको? नहीं आती। अननेसेसरी है उसकी गंध आना। सेंस ऑर्गन्स का वेस्टेज है ये, तो फालतू की एनर्जी वेस्ट होती, कोई केमिकल रिएक्शन करनी पड़ती। क्या क्या कहते हो, सही है कि नहीं है बेटा? एवोल्यूशन में हमने इस चीज की गंध को, क्योंकि हमारे लिए डेंजरस नहीं है, जनरली उन्हीं गैसेस की गंध आती है जो हमारे लिए डेंजरस होती है जनरली, है ना। नहीं तो आप कल के दिन बोले सर कार्बन मोनोऑक्साइड में तो गंध नहीं आती ना। आगे बढ़ते हैं।
The solubility in water, यदि बात करें तो वाटर में सॉल्युबिलिटी ऑक्सीजन की ज़्यादा होगी कि कम होगी? अरे कम होगी, यदि वाटर में सॉल्युबल होती है ऑक्सीजन तो ऑक्सीजन खत्म नहीं होती, पूरी समुद्र पी जाता पूरी पूरी, है ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। लेकिन अप टू अ एक्सटेंड होती है, कम होती है लेकिन अप टू अ एक्सटेंड होती है, क्योंकि ये बात तो हमें पता है कि मैरीन लाइफ और एक्वेटिक लाइफ जो बहुत सारी जो है वो किस पे चलती है। कई एनिमल जो होते हैं ऑक्सीजन कहाँ से ड्रॉ करते हैं, वो तो आपने पढ़ लिया होगा ना बायो में, वो पानी से ही प्राप्त करते हैं, ठीक। अब इसके बाद में उसमें आपने वो गिल्स के थ्रू ये वो मार तमाम फैक्टर्स हैं जो आपने बायो में मैकेनिज्म पढ़े होंगे, उस पर अपन इधर नहीं जाएँगे। आइसोटोप ऑक्सीजन के ओ सोलह, ओ सत्रह, ओ अठारह होते हैं। मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन ओ टू के रूप में एग्जिस्ट करता है और पैरामैग्नेटिक होता है। याद आया एमओटी? याद आया एमओटी थ्योरी? O two paramagnetic था, याद करो बेटा, सब लोग को याद आ गया। ओ टू कैसा था? पैरामैग्नेटिक था, गोला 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 गोला, है ना। और उसके बाद हमने देखे थे ऐसे उल्टे गोले, सीधे गोले, ये तो पूरे पूरे भरे हुए थे, दो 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 इलेक्ट्रॉन, क्लियर। और फिर हमने देखा था यहाँ छह इलेक्ट्रॉन, और फिर इधर एक और इधर एक, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन हो गए बच्चों। दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होने की वजह से it was paramagnetic in nature. लेकिन लिक्विड ऑक्सीजन होता है पैरामैग्नेटिक, गैस में तो वो नेचर आपको दिखाई नहीं देगी। देख बेटा, अमोनिया ऐसे तो लीथल नहीं है हमारे लिए, लेकिन यदि तू बहुत ज्यादा लार्ज अमाउंट में उसको इन्फ्यूज कर लेगा तो कोई बड़ी बात नहीं है कि तेरे लिए वो लीथल हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि अमोनिया आसानी से लोन पेयर दे देगा एज कंपेयर टू ऑक्सीजन, तो हमारे लिए टॉक्सिक हो सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना बेटा। चलो आगे बढ़े। ओके ओके आगे बढ़ते हैं। मैंने क्या बोला था, जनरली ऐसी गैसें जो हमारी डेंजरस है वो अपन को गंध आती है उनकी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर एग्जाम्पल लेकर के उसके पीछे बढ़ जाओ, ठीक है ना। These are general examples, है ना, जिससे अपन को सब्जेक्ट ओवरऑल थोड़ा समझ में आएगा, आइडिया लगे चीजों का, रीजनिंग मिलती है बच्चों तो चीजें अच्छी लगने लग जाती है। अब क्या होगा, तुम हर चीज का जब पॉइजनस नेचर देखोगे तो तुम सोचोगे हाँ यार इसमें हो सकता है क्या, इसमें हो सकता है क्या, ये पॉइजनस है इसलिए इसमें गंध आ रही है क्या, तो कम से कम याद हो जाएगा, एक इंटरेस्ट फैक्टर जनरेट होता है बच्चों, है ना। एब्सोल्यूट तो ऐसा नहीं है कि साइंस में एक रीजन दे दिया और हर जगह पे जाके फिट हो जाए, ऐसा तो नहीं होता ना, लेकिन मोटा मोटा फिट होता है, क्लियर। अब बेटा dioxygen directly react with nearly all metals and non metals. अरे सोचो यार, ऑक्सीजन है यार, हाईली रिएक्टिव है, तो मेटल और नॉन मेटल के साथ खूब ही ज्यादा रिएक्ट करता है, एक्सेप्ट फॉर सम जो मुंह फुलाए बैठे रहते हैं, नोबल एलिमेंट्स जैसे ए यू हुआ, प्लेटिनम हुआ, नोबल मेटल होते हैं ये, और, और कुछ नोबल गैसेस, ठीक, या नोबल गैसेस बोलते हैं। Its combination with some other element is often strongly exothermic. Of course यार, मेटल्स के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन स्ट्रांगली एक्सोथर्मिक होगा, क्योंकि दो लोग मिल गए, दोनों एक दूसरे को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, तो बहुत सारी खुशियां बाहर आएंगी, बूम, एनर्जी बाहर निकलेगी, ठीक है बेटा। However, to initiate the reaction, some external heating is required. Of course, external heating will required है, क्योंकि ऑक्सीजन का खुद का बॉन्ड तो बहुत मजबूत है ना।
ऑक्सीजन का खुद का बॉन्ड क्या है? बहुत मज़बूत है, पहले इसको तोड़ने के लिए तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। But once the bond is broken oxygen बहरा जाएगी पूरी तरीके से और वो जिससे रिएक्ट करेगी, धूम एनर्जी रिलीज़ करेगी और खूब ही सारी एनर्जी रिलीज़ हो जाएगी। आया कि नहीं आया? क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोग को? ओके, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, है ना? ये देखो बेटा, ये रहा है दुनिया भर के मेटल और नॉन मेटल जिसके साथ ऑक्सीजन रिएक्ट कर रहा है और बहुत सारी एनर्जी भी रिलीज़ करता है। कंबस्शन, सारे के सारे कंबस्शन में एनर्जी रिलीज़ होती है except for N two N F two. ये सारी रिएक्शन बहुत सिंपल है, कैल्शियम के साथ, एल्यूमिनियम के साथ, फास्फोरस, कार्बन के साथ में दुनिया जानती है calcium oxide, aluminium oxide, phosphorus oxide, carbon dioxide बन जाएगा। उसके बाद ZnS के साथ रिएक्शन करेगा तो ZnO बनेगा और SO2 बनेगा। हालाँकि यहाँ पर लो टेम्परेचर पर ZnSO4 भी बन सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। CH4 का कंबस्शन करेंगे CO2 plus two S two बन जाएगा। Some compound are catalytically oxidize, आपको पता है V2O5 कहाँ पे कैटलिस्ट के रूप में यूज़ करते हैं, जल्दी जल्दी बोलो। SO2 plus O2 gives you V2 in contact process. हम दो हमारे पाँच, बिना कांटेक्ट के नहीं हो सकते। याद आया? Contact process V2O5, V2O5 है ना। और नेक्स्ट प्रोसेस कौन सा है, कौन बताएगा? HCl plus O2 in presence of COCl2, कौन बताएगा? Cl2 gas मिल रही है, डेक्कन्स प्रोसेस। मैंने बोला था दक्कन में अच्छे कुत्ते मिलते हैं, ठीक है बेटा, और उससे अपन को याद हो जाता है। तो बात स्टूपिड सी है लेकिन याद हो जाता है। चलो आज का समय समाप्त हो चुका है बेटा, अब मैं आपको कल इसके आगे पढ़ाऊँगा। लेड चैम्बर प्रोसेस मैंने आपको बताया था, बिल्कुल वहाँ पे एनओ गैस यूज किया था। अब कल पढ़ाऊँगा, रिकॉर्डिंग मैं आपको दे दूँगा, लेकिन आपको सबसे पहले सरफेस केमिस्ट्री देखो, उसके बाद मैं आपको सेकंड पार्ट देता हूँ। अब जो बच्चे नहीं हैं ग्रुप पे, एक सेकेंड, उनको मैं।